Hey guys, welcome back to our channel the wheel of fortune 709 tarot। आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम ओम साई राम। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया करियर का रीडिंग लेकर, जो कि आप लोग मुझे बोल रहे थे लाइव में कि आपको अभी सबसे पहले करियर का रीडिंग चाहिए। सो, ये जो रीडिंग है तीन महीने का इसमें प्रेडिक्शन रहेगा कि ये जो तीन महीने हैं आपके लिए कैसे रहने वाले हैं, क्योंकि उसके बाद तो फिर न्यू ईयर आ जाएगा। तो अगला जो रीडिंग है वो न्यू ईयर के लिए कर दूंगी। तो अभी तीन महीने हम देखेंगे कि क्या कुछ चेंजेस आप देख सकते हो या क्या कुछ आप रिसीव करने वाले हो मदर universe की तरफ से। ओके, और राशियों के आधार पर ये रीडिंग है, तो आप अपनी राशि का पता कर लें, चाहे आपको सन साइन पता हो या मून साइन, मैटर नहीं करता है। जो भी राशि आप फॉलो करते हो या जो राशि आपको पता है, आपको उसी के अकॉर्डिंग ये रीडिंग देखनी है। ठीक है, तो मैं थोड़ा पास्ट का भी आपको बताऊंगी, प्रेजेंट का भी बताऊंगी, एंड फिर मैं बताऊंगी कि ये जो तीन महीने ये कैसे रहने वाले हैं। ऑलराइट, सो ऐसे ये रीडिंग रहेगी। आप राशियां अपनी चेक कर लीजिए अगर आपको पता नहीं है, और फिर आप ये रीडिंग देखें, फिर आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। राशियों के आधार पर इसलिए भी रीडिंग कर रही हूँ क्योंकि फिर काफ़ी हद तक एक्यूरेट रहता है ज़्यादातर लोगों के साथ। वैसे भी एक्यूरेसी रहती है, लेकिन then वही है कि कितने परसेंट लोगों के साथ एटी नाइन्टी ऐसा हो जाता है। राशियों के साथ ऐसा हो जाता है कि ऑलमोस्ट 95% रेजोनेट करता ही है। अभी किसी का फिर रहन सहन कैसा है या उनकी कंडीशनिंग कैसी है, उस पर चीज़ें थोड़ी बदल जाती हैं, तो उसके लिए remedies रहेगा, वो मैं आपको दूंगी, तो आप उसकी टेंशन मत लो। ओके, सो आप राशि का पता कर लो। और जिन लोगों को अपना बर्थ डेट नहीं पता है वो नाम की राशि से भी ये रीडिंग देख सकते हैं। ओके, और अगर आपको इसका डिटेल नहीं मालूम कि कैसे पता करते हैं अपना बर्थ डेट, सॉरी अपनी राशि, जो भी आपकी बर्थ डेट है या नाम है, तो आप मुझे बताना, तो ये भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगी। uh, या फिर मैं एक काम करूंगी, स्क्रीन पर लगा दूंगी इसकी uh, सारी डिटेल्स कि अगर आपको नाम से अपनी राशि का पता करना है तो कैसे करना है। ऑलराइट, चलो तो ये रीडिंग शुरू करते हैं और देखते हैं क्या कुछ आता है आपके लिए, तीन महीने कैसे रहने वाले हैं फॉर you, and क्या कुछ guidance आपको फॉलो करना है या क्या कुछ remedies आपको फॉलो करनी है। ऑलराइट, बाकी की जो भी जानकारी है गाइज आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, आप चेक कर लीजिए। अगर आपको मुझसे कनेक्ट होना है तो वहां पर मेल आईडी है, वेबसाइट का लिंक है, सब कुछ है, तो उसके थ्रू आप आराम से कनेक्ट हो सकते हो। एंड गाइज अगर आपको मून स्टोन चाहिए, क्योंकि जो अक्टूबर का फुल मून है आप सभी लोगों को पता ही है बहुत पावरफुल है, तो उसमें मून स्टोन की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो अगर आप चाहते हो कि मैं आपके लिए एनर्जाइज करके आपको दूं तो आप मुझे मेल कर देना, या वेबसाइट पर जाकर एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो आप फिल कर सकते हैं, तो फिर आपके नाम से मैं अभी से एनर्जाइज करना शुरू कर दूंगी। एंड uh, फिर वो आपको uh, हो सकता है कि अक्टूबर टेंथ तक आपको रिसीव हो जाए, क्योंकि सिक्सटीन एंड सेवनटीन को आपको उसकी नीड होगी। ओके, तो आप देख लेना, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं रीडिंग, देखते हैं क्या कुछ आता है। All the best. Hi guys, तो अगर आपकी राशि है एरीज तो चलिए शुरू करते हैं, आपकी रीडिंग देखते हैं। तीन महीने आप लोगों के लिए कैसे रहेंगे। आपकी थोड़ी पास्ट की एनर्जी चेक करूंगी, प्रेजेंट की, और फिर ये जो तीन महीने हैं इनकी एनर्जी चेक करूंगी। एरीज की एनर्जी इतनी स्ट्रांग है, आई थिंक ज़्यादातर लोग इसी राशि के हैं हमारे फैमिली में। Moon, Queen of Wands, Three of Wands, very good. यहाँ पर है आपके लिए स्टार, यहाँ से देख लेती हूँ। ऑल राइट, फोर्टी थ्री, हम्म, इसीलिए आई थिंक ओके मून भी है, लीडरशिप ट्वेंटी टू, ठीक है, एडवेंचर नंबर थ्री, अरे वाह। ऑल राइट, तो जो भी इस राशि के अंतर्गत आते हैं, अगर मैं बात करूं उनके आने वाले तीन महीनों की, तो काफ़ी खूबसूरत है और काफ़ी कुछ आप, मैं देख रही हूँ, एक्सप्लोर भी कर रहे हो एंड जर्नी आपकी बहुत पावरफुल रहने वाली है। अम, अगर मैं इस साल की शुरुआत की भी बात करूं तो वो भी कुछ ना कुछ ऐसा रहा है। कुछ महीने आपके बहुत अच्छे रहे होंगे आपके करियर के लिए, जब आपने बहुत कुछ अचीव किया। फिर कुछ महीने ऐसे रहे होंगे जिसमें आपकी एनर्जी बहुत लो रही, आपके काम नहीं बने। सो ऐसा रहा है। मतलब आपने इस साल में जितने भी अभी महीने निकल गए हैं, आप समझ नहीं पाए होंगे कि आपको universe को thank you बोलना है कि universe से नाराज़ होना है। आपको आ, आप खुद को, अपने आप को अप्रिशिएट करना है या खुद को ब्लेम करना है, ये सारी चीज़ें रही होंगी। आपको क्लैरिटी नहीं मिल रही होगी कि आपको खुश होना चाहिए या दुखी होना चाहिए। ओके, जैसे कि यहाँ पर मार्च और अप्रैल के जो महीने मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, फेब्रुअरी भी, वो काफ़ी अच्छे रहे होंगे किसी ना किसी वजह से, या फिर किसी तरीके का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ होगा जो कि आपके करियर के लिए अच्छा है। हो सकता है आपको अच्छा ना लगा हो, लेकिन है वो अच्छा आपके लिए। सो ये जो महीने हैं इनमें दिखाई दे रहा है अगस्त, यानी कि जो लास्ट मंथ था, हो सकता है इस महीने में भी कुछ ट्रांसफॉर्मेशंस हुए हों। कुछ लोगों ने अपना जॉब चेंज किया हो, जॉब चेंज करने का सोच रहे हों, ऐसे मूड बन रहा हो कि you know ये जो काम कर रहे हैं छोड़ देना चाहिए, कुछ और करना चाहिए। सो, इस तरीके की चीज़ें रही हैं। सो अप्स एंड डाउन्स रहे हैं आपकी लाइफ में, आपके करियर में इस साल, जिसको अगर आपने पॉजिटिव तरीके से देखा होगा तो आप इसके लिए खुश होगे। अगर आप निगेटिव रहे होगे कि मेरे साथ सब बुरा होता है, तो आपकी एनर्जी बहुत लो रही होगी एंड आपका जो करियर है वो भी कहीं ना कहीं आपको अनस्टेबल ही लग रहा होगा। ओके, तो इस तरीके की चीज़ें हैं। बट प्रेजेंट की एनर्जी अगर मैं देखूं, ये तो पास्ट का मैं बता रही हूँ कि आपने बहुत कुछ अचीव भी किया है, बहुत कुछ खोया भी है, आप थोड़ा कंफ्यूज रहे हो, इनसिक्योर्ड रहे हो, इल्यूजन्स काफ़ी सारे आपको रहे हैं आपके करियर को लेकर। बट अभी की अगर मैं बात करूं तो अभी की एनर्जी आपकी काफ़ी पॉजिटिव है और आप उस मोड में हो जहां पर आप खुद पर काम करना चाहते हो और जो भी चैलेंजेस हैं उनको आप फेस करना चाहते हो, आप डरना नहीं चाहते, क्योंकि क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, फायरी एनर्जी है। Queen of wands at times बहुत काइंड होती है और जब उसको लगता है कि उसको अभी फाइट करना है या उसको किसी को जवाब देना है तो फिर वो उस एनर्जी में भी आ जाती है, बहुत ही powerful, strict and fiery energy में। तो प्यार करेगा कोई तो बदले में प्यार देगी, बहुत प्यार देगी, रेसिप्रोकेट करेगी, लेकिन अगर आप पंगा लेते हो तो फिर वो नहीं छोड़ती। ये वाली एनर्जी है। तो इस वाली एनर्जी में कहीं ना कहीं आप हो, ये ठीक है। अगर universe मुझे चैलेंजेस दे रही है, मैं फेस करूंगी, मैं फाइट करूंगी और मैं आगे बढ़ूंगी। और ये एनर्जी, इस एनर्जी की वजह से ना आगे आपके ये जो तीन महीने हैं वो बहुत ही पावरफुली चेंज होंगे और आप देखोगे कि किस तरीके से आप एक एक करके एक सीढ़ी चढ़ते जा रहे हो और अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचते जा रहे हो, क्योंकि यहाँ पर लीडरशिप की भी एनर्जी है। ऑलराइट, सो अगर आप लोग जॉब कर रहे हो अभी हाल फिलहाल में, सो यहाँ पर आपके लिए प्रोग्रेस दिखाई दे रही है, प्रमोशन दिखाई दे रहा है। काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे ये लग रहा है कि हो सकता है कि आपके जो बॉस हैं वो आपको बोले कि आप आउट ऑफ कंट्री जाओ, ठीक है, लंदन जा सकते हो, या किसी और कंट्री में आपको भेजा जा सकता है। कुछ लोगों के लिए पता नहीं क्यों मुझे जापान आ रहा है, सो मे बी आपको वहाँ पर भेजने की तैयारी करी जाए, आपका वीज़ा वगैरह सब तैयार कराया जाए एंड जस्ट uh, आपको जाना है और ज़्यादा कुछ एफर्ट्स नहीं लगाने हैं, सिर्फ आपको जाना है। तो ये एक बड़ा कदम होगा आपके लिए। जब आप वहाँ जाओगे और चीज़ों को एक्सप्लोर करोगे तो आपको future आपका वहाँ और ज़्यादा ब्राइट दिखेगा, ऐसा हो सकता है, बशर्ते आप जाना चाहते हो तो, ठीक है। बट आपके सामने प्रपोजल तो आएगा जो लोग जॉब कर रहे हैं, नहीं तो वही है कि प्रमोशन ऐसे होगा कि सैलरी बढ़ जाएगी, या हो सकता है आपको कोई गिफ्ट मिले, या आपके आ, काम के लिए आपको सराहा जाए, अप्रिशिएट किया जाए, कोई छोटा सा फंक्शन रखा जाए। ये सारी चीज़ें इन तीन महीनों में दिखाई देती हैं। सो, मैं कहना यही चाहती हूँ कि तीन महीने काफ़ी आपके लिए पावरफुल रहेंगे एंड जो भी आप परिश्रम करोगे उसका फल आपको मिलेगा। यहाँ पर कोई भी ऐसी चीज़ मुझे दिखाई नहीं दे रही जिसके लिए आपको डरने की ज़रूरत है या मैं आपको एडवाइस दूँ कि आप ये करिए, ये नहीं करिए, आप ये गलती कर रहे हैं इसको सुधारिए, वैसा यहाँ कुछ दिखाई नहीं देता। जितने स्टेबल आप पिछले साल नहीं रहे होगे या जितना भी आपने सोचा होगा कि भाई इतना मेरे पास you know property होनी चाहिए, इतनी स्टेबिलिटी होनी चाहिए, या मेरे ऑफिस में मेरी ये जगह बननी चाहिए, उससे कहीं ज़्यादा दो गुना तीन गुना ज़्यादा ही आपको मिल रहा है आने वाले तीन महीनों में। सो बेनिफिट है। और अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हो तब तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर यहाँ पर लोग आ, किसी ट्रैवल एजेंसी से जुड़े हैं, कोई काम कर रहे हैं, या फिर आ, कोई भी ऐसा ट्रैवल करने जैसा काम है, ठीक है, ट्रैवल रिलेटेड, टूरिज्म वगैरह कुछ ऐसा है, तो वहाँ पर बहुत फ़ायदा है आप लोगों को। अगर यहाँ पर कुछ लोग हैं या कम्युनिकेशन से जुड़ा कोई काम है तो उसमें बहुत फ़ायदा है आपको, तुरंत तुरंत तरक्की होगी इन तीन महीनों में और सब कुछ ना अनएक्सपेक्टेड होगा। सो, मैं यहाँ पर देख रही हूँ कुछ लोगों को ट्रैवल करते हुए, कुछ लोगों को ट्रैवलिंग प्लान करते हुए, जर्नी प्लान करते हुए, या खुद आगे बढ़ते हुए। मे बी आपको ऐसा काम पसंद है या फिर आपको सर्च कर रहे हो तो वो चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। ओके, तो उसमें बहुत सक्सेस है आपके लिए, तो आप आगे बढ़िए और इस दिशा में जो भी प्लानिंग कर सकते हैं आप करिए। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर और आ रही है आपके लिए कि अगर आप दूसरा जॉब लेना चाहते हो, जैसे अगस्त में अगर आपने ट्राई किया नहीं हुआ, तो अभी आप ट्राई कर सकते हो। इसके साथ ही साथ बिजनेस भी शुरू कर सकते हो। जो लोग जॉब कर रहे हैं ना उनको मैं बोल रही हूँ, I don't know कि ये messages आपके लिए क्यों आ रहे हैं, बट आपको बोला जा रहा है कि साइड बाय साइड आप कोई बिजनेस भी छोटा सा शुरू करो, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। थोड़ा ही इन्वेस्ट करो, बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट मत करो, बट कर दो, इससे ना आपको आगे बहुत हेल्प मिलेगी।
थोड़े बहुत ऑब्स्टिकल्स आप फेस कर रहे हो, लेकिन वही है कि इतने, वो इतने बड़े नहीं हैं कि आपको आगे नहीं बढ़ने दें। अच्छा, कुछ लोगों के लिए यहाँ पर मैसेज है आ, कि जहाँ पर भी आप काम कर रहे हो वहाँ पर कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो आपको पसंद ना करें, आपके एटीट्यूड की वजह से या आप, आप जो भी जैसा भी आपका काम रहेगा उसकी वजह से, या लोग आपको बहुत अप्रिशिएट करेंगे इसलिए हो सकता है वो आपको पसंद ना करें। तो उनसे उलझना नहीं है, उनको आप थोड़ा इग्नोर करो, वो ज़्यादा अच्छा है। अदरवाइज अच्छे से बात करो, जितना वो आपसे अपनी जलन ईर्ष्या दिखाएं उतना ही ज़्यादा आप उनसे प्यार से बात करो, ठीक है? क्योंकि वो जो आपको बोलेंगे वो इतना याद नहीं रखा जाएगा, आप जो बोलोगे ना वो लोगों के माइंड में रहने वाला है फॉर सम रीजन, और हो सकता है ये चीज़ आपके साथ होती हो। सो ये मैसेजेस मैं चैनल कर रही हूँ, बताती जा रही हूँ, ये आपको करना है। कोई आपको क्या बोल रहा है वो ध्यान नहीं दिया जाएगा गाइज, आप जो जवाब दोगे ना उस पर सभी की नज़र रहेगी और उसके आधार पर भी आपका प्रमोशन यहाँ पर you know decide किया जाएगा कि देना है, कैसे देना है, कब देना है, या ये स्थिति ना इस व्यक्ति के लिए अच्छी है, इसने ये सब कुछ जो भी इसके सामने सिचुएशन आई इसने इस तरीके से हैंडल किया, बहुत मेच्योर है, ये सारी चीज़ें। जैसे कि ना आपको स्टॉक किया जा रहा हो आपके ऑफिस में कि आपका बिहेवियर कैसा है, आपके काम कैसे हैं, ये सब कुछ, तो विशेष इस पर ध्यान देना है, किसी से आर्ग्यूमेंट्स वगैरह नहीं करना है। और कोई आपसे बदतमीजी करे तो उसको उतना ही रिस्पेक्ट के साथ बात करो, इसलिए नहीं कि वो डिजर्व करता है, इसलिए क्योंकि आपका व्यवहार लोग देख रहे हैं और आपके व्यवहार को ध्यान में रखकर आपको कोई पोजीशन दी जाएगी, ये गारंटी है, ठीक है। ये तीन महीने जो है ना ये ऐसे रहेंगे, सो ये ध्यान में रखना है। अच्छा, जिनके पास अभी कुछ है नहीं, जॉब नहीं है, बिजनेस नहीं है, उनको क्या करना चाहिए? तो आप जॉब सर्च करते रहिए और बिजनेस की भी प्लानिंग करिए। बिजनेस से मेरा मतलब ये नहीं है कि कोई बहुत बड़ा ऐसा शोरूम वगैरह आपको खोल लेना है, बिकॉज जब भी मैं बिजनेस की बात करती हूँ लोगों को वही चीज़ लगती है, बट ऐसा नहीं होता। जो लोग बिजनेस शुरू करते हैं वो शुरुआत से ही इतना बड़ा इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट कर दें ऐसा संभव नहीं है, <laughs> नहीं होता, सबके लिए तो नहीं है कम से कम, राइट? आपको भी पता है। तो छोटा सा इन्वेस्टमेंट करो और कोई हल्का फुल्का सा बिजनेस आप शुरू करो, क्योंकि आप सभी लोगों के लिए ना बार बार ये मैसेजेस आ रहे हैं कि बिजनेस करो। जो लोग जॉब कर रहे हैं उनके लिए आ रहा है, जो ऑलरेडी सेटल्ड है उनके लिए आ रहा है, तो जो नहीं अभी कुछ कर रहे हैं उनको तो करना ही है। तो जैसे अभी क्या है, इंस्टाग्राम है, व्हाट्स व्हाट्सअप है, फेसबुक है, सोशल मीडिया है, तो यहाँ पर आप कुछ तो छोटी छोटी मोटी चीज़ें कर सकते हो। जैसे ज्वेलरी वगैरह बनाने का अगर आपको शौक है तो उसकी सेलिंग शुरू कर दी, एड्स वगैरह लगा दी। अगर एड्स नहीं भी लगाना है तो कांटेक्ट टू कांटेक्ट ऐसे हो जाएगा, है ना।
सो ये कर सकते हो। अगर आपको ड्रेस डिज़ाइनिंग का शौक है, अगर कोई आपकी मान लीजिए छोटी सी दुकान है या घर पर ही आप अपने कपड़े वगैरह मंगवा के रखते हो, तो उसका ना एक जैसे छोटा सा मॉडलिंग करके फ़ोटोज़ वगैरह डाल देने का, तो लोग देखेंगे, पसंद करेंगे, तो फिर आपकी सेलिंग वैसे बढ़ जाएगी। तो कुछ करो ऐसे बिजनेस वगैरह कुछ करो, आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है इन तीन महीनों में। सो, काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी रहेंगी इन तीन महीनों में जो कि अनएक्सपेक्टेड होगी। अच्छा, नवंबर का जो महीना है, नवंबर एंड दिसंबर, इसमें बहुत ग्रोथ है। अक्टूबर तो है ही, इन नवंबर दिसंबर में बहुत ज़्यादा ग्रोथ है। तो जितनी मेहनत आप कर सकते हो ना अक्टूबर में कर डालो, चाहे आप जॉब कर रहे हो तो, बिजनेस कर रहे हो तो। और अगर आप जॉब ढूंढ रहे हो या बिजनेस के लिए किसी पार्टनर को ढूंढ रहे हो, अक्टूबर का महीना ना जितना हार्ड वर्क कर सकते हो ना कर डालो, तो आपकी सक्सेस ही सक्सेस है। और बार बार मैं आपको बोलूँगी कि यहाँ पर मैं आपकी जर्नी देख रही हूँ, आपको ट्रैवल करते हुए देख रही हूँ। ट्रैवल से जुड़े जो भी आपके आपकी कोई जॉब है या बिजनेस है, उन लोगों के लिए भी मैंने अभी messages दिए थे, बहुत अच्छे हैं, बहुत ग्रो कर रहे हो। तो इन तीन महीनों में अगर आपको कहीं जाना पड़े आपके काम के लिए, या जैसे मान लो आप जॉब ढूंढ रहे हो और आपको कोई बोले कि इस सिटी में नहीं है जिस सिटी में आप रहते हो, दूसरी सिटी में आपको जॉब मिलेगा, तो आप जाइए, रुकिए मत। अगर आप रुक गए ना तो फिर आपकी ग्रोथ रुक जाएगी। सो, अगर आप फीमेल हो तो आप घर से किसी को लेके जाओ, अपने पापा को बोल दो या भाई को बोल दो, या कोई तो ऐसा आपका फ्रेंड है जिस पर आप विश्वास कर सकते हो, तो उनको आप लेकर जाओ, ओके। और अगर आप मेल हो तब तो कोई दिक्कत है ही नहीं, फिर तो आप आराम से ट्रैवल कर सकते हो जहाँ पर भी जाना है। तो एक घेरे में मत रहो। अब ये मत सोचो कि मैं चला गया तो घर वालों का क्या होगा। आप फिर बाद में आके डिस्कस करना कि कैसे आगे बढ़ना है, राइट? क्योंकि अभी ये इंपॉर्टेंट है कि आपको काम मिले, है ना। फिर फैमिली शिफ्ट हो सकती है। फिर अब जैसे आप जॉब करने के लिए गए, आपकी जॉब लग गई, तो वहाँ पर भी आप बोल सकते हो कि भाई हमारे सिटी में एक आपकी कंपनी या ब्रांच है, तो वहाँ पर आप you know मुझे शिफ्ट कर दीजिए, ये सारी बातें कर सकते हैं। तो पीछे मत हटो कि अरे दूसरी सिटी में है तो मैं कैसे जाऊँगी या जाऊँगा, ओके। हम्म, कुछ कार्ड्स और देख लेती हूँ। तो तीन महीने तो ग्रोथ के हैं गाइज आप लोगों के लिए। अभी आप पर बनता है कि आप इस समय को या इस मौके को जो universe आपको दे रही है कैसे इसको यूटिलाइज करते हो, कैसे कैसे इसको सेलिब्रेट करते हो, ये आप पर बनता है। नाइन ऑफ कप्स देखो आया है यहाँ पर। आपकी जो भी विशेज हैं वो पूरी होंगी इन तीन महीनों में। तीन क्या, मैं दो महीने का ज़्यादा बोलूँगी क्योंकि अक्टूबर में आप मेहनत करो, मेहनत आपकी दिखनी चाहिए लोगों को, और फिर जो दो महीने हैं ना वो आपको फल देंगे। और हो सकता है कि आपका अगला साल भी बहुत सुंदर रहे करियर के लिहाज से, तो अभी तो उसकी रीडिंग नहीं कर रही हूँ, करूँगी तो वहां से पता चल जाएगा। And see queen of wands again. So आप ना अपने पावर में रहोगे इन तीन महीनों में। आपने जो सोचा है, आपने जो मैनिफेस्ट किया है, या जो आपकी कंडीशंस हैं अबाउट योर करियर, वो सारी मानी जाएंगी और सारी आपकी विशेष पूरी होंगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। अपॉर्चुनिटीज आपको मिल रही हैं, पॉसिबिलिटीज बन रही हैं, दरवाजे खुल रहे हैं अबंडेंस के। सो, कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखना है जो मैं फिर से रिपीट करना चाहूँगी। एक तो बिजनेस का सोचो, जिन लोगों ने बिल्कुल बिजनेस का नहीं सोचा है, माइंड में बिल्कुल था ही नहीं बिजनेस के बारे में, उनसे भी मैं कहूँगी कि छोटा मोटा कुछ तो काम करने का सोचो आप लोग, ओके। बहुत आप एक्सपर्ट नहीं हो तो इसको, इसके बारे में सीख सकते हो, आप इंटेलिजेंट हो, आप कर लोगे, लेकिन करो। अब मुझे आइडिया नहीं है इस वक्त और मैं बहुत ज़्यादा कार्ड्स निकालना भी नहीं चाहती क्योंकि फिर बहुत लंबा हो जाएगा रीडिंग, कि आपको क्यों ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं, बट universe बोल रही है कि आपको करना है। हो सकता है आपने कुछ मैनिफेस्ट किया हो, तो वो जो आपने मैनिफेस्ट किया है वो चीज़ आपको तभी मिलेगी जब आप बिजनेस करोगे, ठीक है। सो ये आप करिए। दूसरा, आपको किसी से लड़ना झगड़ना नहीं है इन तीन महीनों में। कोई कितनी भी बदतमीजी करे आपके ऑफिस में या आपके सामने कोई कस्टमर आ रहा है, उससे प्यार से बात करो। खास करके उन लोगों से कहूंगी जो कि किसी के अंडर काम कर रहे हैं। जैसे आप खुद ही मालिक हो तो कोई बात नहीं है, फिर जो जैसा करे उसको फिर वैसे ही जवाब दे दो, टिट फॉर टेट। लेकिन अगर आप किसी के अंडर हो ना, तो आप समझ जाना कि आपके व्यवहार को देखा जाएगा, आप जैसे भी रिएक्ट करोगे वैसे। तो आपको ना ये होशियारी रखनी है कि मुझे किसी से कैसे बात करनी है। खुद एक्शन लेने के बजाय आप चाहो तो उस व्यक्ति का जो भी व्यवहार है या जो भी उसका you know work record है वो जाके अपने बॉस को दे दो, या अपने से बड़ा जो भी आप जिनके भी अंडर आप काम करो उनको जाके दे दो कि देखो ये इनका व्यवहार है, ये सभी लोगों से ऐसे करते हैं, मुझसे भी ऐसे करते हैं, इनके जो इनका काम का रिकॉर्ड है वो देख लीजिए। लेकिन खुद एक्शन नहीं लेना है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। प्लस बिजनेस के अलावा भी कहीं पर अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं अ, अभी और नवंबर एंड दिसंबर में, ओके।
जिन लोगों का जॉब या बिजनेस कुछ भी नहीं है, नवंबर दिसंबर उनके लिए भी बहुत अच्छा है। अक्टूबर में हो सकता है कि आपकी भाग दौड़ बनी रहे। ओके, सो आप भागते रहो, मेहनत करते रहो। अगर स्टूडेंट्स देख रहे हैं ये रीडिंग तो उनको भी मैं कहूंगी कि मान लीजिए आपका कोई एग्जाम है, कुछ है, तो मेहनत करो अक्टूबर में और फिर आपको सफलता मिलेगी। अगर अक्टूबर में ही आपका रिजल्ट आ रहा है तो फिर आप बेफिक्र रहो, रिजल्ट आपका अच्छा आएगा क्योंकि the star का यहाँ पर कार्ड है। सो चिंता मत करो इसके लिए। बाकी जो लोग अभी पढ़ रहे हैं और ये रीडिंग देख रहे हैं कि भाई हमारा रिजल्ट कैसा रहेगा, मेहनत करो, अक्टूबर में मेहनत करो, फल आपका अच्छा आएगा। ठीक है। मार्च और अप्रैल में जो आपने सीख ली है उसका इस्तेमाल आगे करना है। एंड अगस्त में भी जो भी आपके सामने सिचुएशन बनी है, इन महीनों में कुछ तो हुआ है आपके साथ, तो इससे जो भी सीख ली है उसका आगे प्रयोग करना है। आप चाहें तो डायरी में उसको लिखें। अगर आपको सफलता मिली है इन महीनों में तो उसके लिए आप ग्रेटिट्यूड लिखिए एवरी डे कि इन महीनों में मुझे जिस तरीके की सफलता मिली है वैसी ही सफलता मुझे आगे भी मिलती रहे। ओके, सो आपके जो भी कठिन परिश्रम रहे हैं उनका फल आपको मिलेगा आगे। एंड अपनी जो भी परफॉर्मेंस है उसको बेहतर ही बनाने की कोशिश करें, उसको कमतर ना करें आप लोग। यस, ऑलराइट, कोई guidance है तो देख लेती हूँ। सरेंडर टू पैशन, जो भी आपका पैशन है उसके लिए सरेंडर करिए। हो सकता है कि इसी से जुड़ा है वो एक मैसेज आ रहा है कि आप लोग बिजनेस करो, बिजनेस करो। मे बी अभी आप जो जॉब कर रहे हो वो कोई आपके पैशन से जुड़ा हुआ काम नहीं है, आप सिर्फ इसलिए कर रहे हो क्योंकि सैलरी अच्छी मिल रही है। सो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि जो आपका पैशन है उस पर ध्यान दें। उसके लिए अगर आप बिजनेस की आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है, नहीं भी मिलती है तो आप शुरू करिए और इससे आपके जॉब में भी आपको हेल्प मिलेगी। ओके, यस, तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। I hope कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें और रेजोनेट करी है तो मुझे ज़रूर से बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye. Hi guys, तो अगर आपकी राशि है लियो तो चलिए देख लेते हैं आपके लिए ये तीन महीने कैसे रहेंगे। Tower, Five of cups, nine of pentacles, okay, and king of pentacles we have. यहाँ से देख लेते हैं, थ्री ऑफ पेंटिकल्स है बॉटम में सिंह राशि वालों के लिए। ओके, केओस की energy, confusion, illusion, patience. All right, तो जिनकी राशि है सिंह, स्ट्रेंथ भी आया है यहाँ पर। पावरफुल राशि है वैसे, और क्योंकि आप काफ़ी पावरफुल हो, क्योंकि सहन शक्ति बहुत है, इसलिए universe भी कई बार आपको ना टेस्ट करती है। universe भी उन्हीं लोगों के सामने ज़्यादा डिफ़िकल्टीज लेकर आती है जो कि स्ट्रांग है, चेक करने के लिए कि आप कितने स्ट्रांग हो, कितना कुछ फेस कर सकते हो। फिर वैसी ही एक पदवी पर आपको पहुंचाया जाता है। अब यहाँ पे बहुत से लोग पूछेंगे कि हम स्ट्रांग हैं तो क्या हम इसके हकदार हैं कि हमें दुख ज़्यादा मिले? ऐसा नहीं है, खुशियाँ आपको मिलती हैं, बट हाँ थोड़ी डिफ़िकल्टीज के बाद, सो that वो सम्मान भी मिले, सिर्फ खुशियाँ नहीं, सम्मान भी मिले। अब हम सम्मानित किन लोगों को करते हैं? जिनको हम क्या बोलते हैं कि ये बहादुर हैं, इन्होंने दुनिया के लिए कुछ किया, लोगों के लिए कुछ किया, राइट? खुश तो यहाँ पर बहुत से लोग होंगे, लेकिन सम्मानित कुछ होंगे, याद हम कुछ लोगों को ही करते हैं। तो क्योंकि आप में वो कैपेसिटी है, आप कैपेबल हो वो सिचुएशन को संभालने के लिए, पदवी को संभालने के लिए, तो आपके सामने डिफ़िकल्टीज भी वैसी ही आती हैं। सो यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि शुरुआत से ही काफ़ी ज़्यादा हरी भरी सा रहा है आपका माहौल, आपकी एनर्जी। कई सारे लोगों के लिए हो सकता है ट्रांसफॉर्मेशन रहा हो, कई सारे लोगों की जॉब गई हो, कई सारे लोगों के लिए हो सकता है अगर आप बिजनेस कर रहे थे तो बड़ा लॉस हुआ हो, फिर कुछ फ़ायदा भी हुआ, फिर जॉब्स मिली भी हैं, आपने काम किया, उसके बाद फिर आपको अच्छा नहीं लगा, फिर शायद आपने खुद ही जॉब छोड़ दी, फिर ये बहुत कुछ हुआ है। ट्रांसफ़र बहुत से लोगों का हुआ है। हो सकता है शुरुआती जो महीने थे जनवरी फरवरी के, मार्च के, इनमें ट्रांसफ़र बहुत हुआ हो आप लोगों का, जो गवर्नमेंट जॉब में है, जो प्राइवेट सेक्टर में है वो खुद किसी वजह से जॉब छोड़ना चाहते हो, जैसे लोग अच्छे नहीं मिले, जिनके अंडर वो काम कर रहे थे वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे, तो ये सब कुछ हुआ है, इसकी वजह से भी आप परेशान रहे हैं। अगर ट्रांसफ़र भी होता है, भले वो प्रमोशन के रूप में हो, तब भी तकलीफ़ होती है कि भाई वही है ना, हम जहाँ रहते हैं वहाँ बस जाते हैं, वहाँ की आदत पड़ जाती है, फिर कहीं नई जगह पर भेज दिया, भले वो जगह बहुत खूबसूरत हो लेकिन बसने में तो टाइम लग जाता है ना, तो उसकी वजह से बहुत खुशी नहीं होती। एंड then हम मेंटली प्रिपेयर्ड भी होने चाहिए, ऐसा भी हो जाता है। अगर हम मेंटली प्रिपेयर्ड हैं तो अच्छा है, नहीं है तो फिर ज़्यादा दिक्कत होती है। तो मैं देख रही हूँ आप तकलीफ़ में रहे हैं, आपको कहीं ना कहीं वो चीज़ लगी है कि क्यों इतनी डिफ़िकल्टीज़, क्यों इतनी परेशानियाँ, क्यों मेरे सामने, क्यों इतना जॉब चेंज करना, क्यों इतना you know city change करना। अगर आपको ये भी बोला गया है कि आपका प्रमोशन हो रहा है, आप उस कंट्री में जाएं, हम चाहते हैं कि आप वहाँ जाकर चीज़ें संभालें, हम वीज़ा तैयार करवा देंगे, हो सकता है वो भी आपको बहुत अच्छा नहीं लगा क्योंकि आप वही ना मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं थे, आप थोड़ा हल्के में चीज़ें करना चाहते थे या जो भी आप काम कर रहे हो उसको बेहतर तरीके से सीखना चाहते थे। बट शुरुआत में बहुत उथल पुथल सी रही है। पारिवारिक माहौल भी I think आपका बहुत अच्छा नहीं रहा है एंड उसकी वजह से भी इश्यूज हैं। हालांकि यहाँ पर मर्क्यूरी एंड वीनस दोनों की कृपा आप पर रही है, सैटर्न की तो कृपा है ही, जुपिटर भी कहीं ना कहीं नाइन्थ हाउस में अच्छा कर रहा है, बट उसके बाद भी ये चेंजेस, ये ट्रांसफॉर्मेशंस हैं, ये बेनिफिशियल आपके लिए, लेकिन वो आपको अच्छे नहीं लगे, ऐसा लग रहा है। वही है कि आपके लिए अच्छा है बट आप मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं थे फॉर that. लेकिन हाँ, जो लोग मेंटली प्रिपेयर्ड रहे होंगे उनके लिए अच्छा है। जैसे कोई जानकर ही जॉब छोड़ना चाहता था, दूसरी जॉब पाना चाहता था, उनको I think फ़ायदा हुआ होगा। बट ज़्यादातर लोगों के लिए मेजोरिटी जो मुझे लग रही है वो कहीं ना कहीं परेशानी रही है, जो भी उथल पुथल रही है उनके लाइफ में अभी तक करियर में, उस वजह से। जुलाई के महीने में भी I think कोई तो ऐसा ट्रैवल रहा है, किसी सिटी में आप गए हैं, वहाँ जाकर इश्यूज आपने फेस किए हैं। जुलाई एंड अगस्त बहुत से लोगों का हो सकता है जॉब चेंज हुआ हो इसी दौरान। मई का महीना भी है तो मई के महीने में भी इश्यूज हो सकते हैं। तो ये तो पास्ट एनर्जी थी जो मैं बता रही थी। अब अगर मैं तीन महीनों की बात करूं तो ये अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तीनों महीने आपके लिए बहुत अच्छे हैं। तो जितना आपने झेला है पूरे साल, उसका फल आपको इन तीन महीनों में मिल जाएगा। सो don't worry. जो हम कहते हैं ना सब्र का फल मीठा होता है, तो वो मीठा फल आपको इन तीन महीनों में चखने को मिलेगा, इसकी गारंटी है। अगर आप सच में किसी जगह पर जाकर रहना चाहते हैं, किसी कंपनी में जॉब करना चाहते हैं या कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, इन तीन महीनों में आप करो, आपका काम बन जाएगा।
And one more thing, 2025 जो है ना वो आपके लिए बहुत अच्छी है। <laughs> ये मैं देख नहीं रही थी लेकिन आपके लिए कार्ड्स आ रहे हैं। सो, यहाँ पर अक्टूबर से आपका समय जो अच्छा समय है वो शुरू होगा और नेक्स्ट ईयर के कम से कम सितंबर तक, सितंबर अक्टूबर तक, मतलब ये पूरा साल जो है आपका बहुत अच्छा रहेगा। ये जो भी कंफ्यूजन था, जो भी डिफिकल्टीज थी, वो ये मान लो कि इन महीनों में universe ने आपके जो भी आ, जो भी कर्मा रहे होंगे, बैड कर्माज रहे होंगे, वो निकाल दिए। सो आपकी पर्जिंग हो गई। आपको लग रहा होगा कि इतना सब भार क्यों, इतनी सारी चीजें क्यों। सो ये कहीं ना कहीं पर्जिंग थी, ऐसे मान के चलो। Because यहाँ पर जो आगे की एनर्जी आप खुद देखो, यहाँ पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स आया, फिर थ्री ऑफ पेंटिकल्स आ गया, और फिर यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल्स भी है, स्ट्रेंथ भी है। सो, क्योंकि आप एक योद्धा हो, आपकी परीक्षा ली गई, आप आगे बढ़ते रहे, आप फाइट करते रहे, चैलेंजेस फेस करते रहे, तो उसका फल आपको मिल रहा है। अभी रोना नहीं बिल्कुल <laughs> क्योंकि अच्छा समय आ रहा है आपका, ठीक है। सो ये तीन महीने बहुत खूबसूरत हैं आपके लिए। मैं यहाँ पर कुछ लोगों के साथ आपको बात करते हुए देख रही हूँ, कोलैब करते हुए देख रही हूँ, कोई टीम बनाते हुए देख रही हूँ। अगर कोई आपकी फैक्ट्री वगैरह थी जो कि थोड़ा बड़ा नुकसान उसमें हो गया है इन महीनों में, उस फैक्ट्री को आप वापस से खड़ा कर सकते हो, इसके भी चांसेस बन रहे हैं यहाँ पर। बट हाँ, इन तीन महीनों में नहीं होगा, 2025 में होगा। आपकी फैक्ट्री हो या आपके फादर की फैक्ट्री थी तो आप उसको वापस से खड़ा कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, जिनको जॉब नहीं मिली है, इंटरव्यूज वगैरह दे रहे हैं, काम नहीं बन रहा, आ, कई जगह मतलब जॉब मिली नहीं है नहीं कहूँगी, सेटिस्फाइड नहीं रहे आप। आपने I think कई जगहों पर जॉब किया है, एक जगह फिर छोड़ा, फिर एक जगह फिर छोड़ा, क्योंकि यहाँ पर टावर की एनर्जी है। तो टावर की एनर्जी बताती है कि कहीं भी आप टिक नहीं सकते, स्टेबिलिटी नहीं है। आप जगह जगह जाओगे, ट्रांसफॉर्मेशन होगा, जगह जगह आप जॉब करोगे, कई सारे लोगों के साथ बिजनेस करोगे, फेल होता जाएगा, या आप जॉब छोड़ते चले जाओगे, कभी तो आपको जॉब से निकाल देंगे, कभी आप खुद जॉब छोड़ दोगे, ऐसा हो जाता है टावर का कार्ड अगर आता है। बट ये होता क्यों है? क्योंकि आप हर जगह से एक्सपीरियंस लो, फिर आप सही जगह पर पहुंचो। सो, अगर ये चीज़ें रही हैं, आपको जॉब नहीं मिला या आपका बिजनेस नहीं शुरू हो पाया, ये तीन महीने आपके लिए अच्छे हैं। जो लोग बिजनेस के बारे में सोच रहे हैं, नवंबर से शुरू करना, अक्टूबर से मत करना, नवंबर से शुरू करना। और जिनको जॉब चाहिए वो अक्टूबर में उनको मिलने के चांसेस है। कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि अभी सितंबर में I think मिल चुकी होगी आपको, नहीं तो अक्टूबर में मिलेगी। ओके, और आप लोग धैर्य रखो, जितना धैर्य रखोगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। एक्चुअली आपको सिखाया ही वही जा रहा है कि आपको धैर्य कैसे रखना है। सिंह राशि है ना, सो जानी जाती है, मानी जाती है कि धैर्य कम होता है, सब कुछ ना क्विकली चाहिए रहता है, अभी के अभी। सो उस आदत को निकालने के लिए भी ये चीज़ें आपके सामने, आपके साथ हुई हैं, आपके सामने आए हैं ये चैलेंजेस, ठीक है। सो ये तीन महीने आपके बहुत अच्छे हैं, आप आगे बढ़िए। आपको किसी के साथ में कोलैब करना है करिए, आपको अपने दम पर कोई बिजनेस शुरू करना है करिए। अगर आप मेडिकल फील्ड से हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है, फिर आप अकेले भी करना चाहें तो कर सकते हैं, ओके। और जिनको जॉब नहीं मिली है उनको भी मिलेगी, बिजनेस नहीं शुरू हुआ है उनका भी हो जाएगा। सोशल मीडिया से भी कनेक्ट होकर थोड़ा काम करो, ऑफलाइन से ज़्यादा सोशल मीडिया पर एक्टिव रहो, ये भी है आपके लिए guidance, ठीक है। तो तीन महीने तो आपके अच्छे हैं। अगर आपने पूरे साल का रीडिंग देखा होगा तो वहां पर भी I think आपको ये महीने बताए गए होंगे पहले से ही, क्योंकि अगर पहले की जो रीडिंग करी है देखिए अगर आपने, तो कुछ तो उतार चढ़ाव आपको बोले गए होंगे कि होगा, बिकॉज यहाँ पर टॉवर का कार्ड है, तो ऐसा नहीं है कि एनर्जी चेंजेबल है, ये शुरुआत में भी ऐसी रही होगी और ये टॉवर की है ना, ये चलेगी। तो अभी तीन महीने जो हैं वो कैसे भी करके आपके लिए यहाँ पर अच्छे हुए हैं। अगर ये भी एनर्जी नहीं आती तो शायद पूरा साल ही जाता, बट भगवान की मर्जी से, universe की मर्जी से ये लो एम्प्रेस की एनर्जी आपके लिए आ गई है। Nine of cups finally, okay. किसी से कोई भी पैसा लिया है अगर आपने गाइस तो आप वापस कर दो, ठीक है, कैसे भी करके। और अगर अभी आपके पास पैसा नहीं है वापस करने के लिए तो कोई बात नहीं, आप धीरे धीरे करके इकट्ठा करो पैसा और पहले उनको वापस करो और फिर अपना बिजनेस शुरू करना। ऑलराइट, ये मैसेज आपके लिए मिला है, इसको आप इग्नोर ना करें और कोशिश करिए कि किसी से पैसे आप ना मांगें, आपने अपनी मेहनत से जितना इकट्ठा किया है उसी के साथ आप आगे बढ़ें, ठीक है। आपके लिए भी सेम कार्ड निकल कर आया है, surrender your fear of intimacy. अगर रिलेशनशिप के चलते कोई इशू है उसको ठीक करने की कोशिश करें। अगर आप किसी ऐसे रिलेशनशिप में हैं जो टॉक्सिक है तो आगे बढ़ जाएं, मूव ऑन करें। अगर ये पास्ट है तो पास्ट को भूलने की कोशिश करें क्योंकि इसका असर आपके करियर पर पड़ रहा है। प्लस अगर ईगो इश्यूज हैं आपको, तो इसको दूर हटाइए। यहाँ पर लिखा है आपके लिए cultivate gratitude, be of service to others, okay, and come from your heart. A big ego can work against you, but humility will further your goals. तो जितना हो सके लोगों से प्यार करिए और अपने ईगो पर काम करिए। आपका ईगो काम नहीं आएगा। आपका जो ग्रैटिट्यूड, अ, महसूस करने का, एक्सप्रेस करने का तरीका है या लोगों के प्रति जो प्रेम आप रखते हो ना, वही काम आने वाला है। ठीक है, इस बात पर विशेष आप ध्यान दें क्योंकि ये guidance के कार्ड्स हैं। सो यहाँ पर अगर आप सुधार करोगे तो यहाँ सुधार हो जाएगा। हालांकि तीन महीने आपके अच्छे हैं, बट जैसे कि मैंने बोला कि कुछ तो सिखाने के लिए या कुछ तो टेस्ट करने के लिए universe ने ये किया है। सो जो भी हुआ है, जो टावर मोमेंट्स आए हैं इस साल, उनसे सीख लीजिए और फिर आगे बढ़िए। ठीक है, तो कोई भी बिजनेस करना चाहते हैं आप करिए, लेकिन इस एनर्जी के साथ। किसी भी कंपनी में आप जॉब करना चाहते हैं करिए इस एनर्जी के साथ। ओके, ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। I hope कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिए और अगर आपसे रेजोनेट हुई है तो मुझे ज़रूर से बताइए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। एंड फिर मिलते हैं या तो लाइव पर या नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye bye. Hi Taurus, तो चलिए देख लेते हैं कि आपके लिए ये तीन महीने कैसे रहेंगे in your career. Okay, seven of cups, knight of wands, knight of cups, lovers. Uh, okay, uh, मैं रख के देखती हूँ। लेट्स सी यूट्यूब कुछ इशू क्रिएट करेगा क्या, क्योंकि मुझे लग रहा है अब नहीं करता। यहाँ से देख लेते हैं। Higher consciousness, planning, okay, adventure, ऑल राइट हम्म तो जैसे कि मैंने कहा था, इनको आईडी कर देती हूँ। जैसे कि मैंने कहा था कि मैं आपके पास्ट के बारे में भी बात करूँगी, प्रेजेंट एंड then future. तो पास्ट की अगर मैं बात करूँ, यानी कि जो महीने निकल गए हैं 2024 के, मुझे लगता है आपके लिए काफ़ी अच्छे रहे हैं, काफ़ी सारे मौके आपको मिले हैं, opportunities मिली हैं, पॉसिबिलिटीज़ ऐसी बनी हैं जहाँ पर आप अपने स्किल्स दिखा पाए हो, जितना कि मैं समझ पा रही हूँ। कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि थोड़ा कंफ्यूजन आपका रहा हो माहौल, कि इस कंफ्यूजन में क्या किया जाए, कहाँ जाया जाए, किससे बात करी जाए। खास करके उन लोगों के लिए जिनकी जॉब नहीं है, जिनका बिजनेस नहीं है, बट जिनका जॉब एंड बिजनेस है सब कुछ, उनके लिए I think काफ़ी अच्छा रहा है ये साल दो हज़ार तेईस के मुकाबले। मैं ये नहीं कहूँगी कि 2024 बेस्ट रहा है आपके लिए, बट 2023 के मुकाबले में तो अच्छा रहा है। आपने जो जितना भी कठिन परिश्रम किया है उसका लगभग आपको फल मिला है। हो सकता है कम मिला हो, एग्जैक्टली उतना नहीं मिला, लेकिन मिला है। बहुत बुरी कंडीशन नहीं रही है जितना कि मैं देख सकती हूँ। बाकी अगर करंट एनर्जी की मैं बात करूँ तो करंट एनर्जी आपकी ऐसी है कि काफ़ी एक्टिव हो आप, और जो भी आप काम कर रहे हो, जैसे अभी जहाँ पर भी आपकी जॉब लगी है या जो भी आप बिजनेस कर रहे हो, उसका ए टू जेड आप समझ चुके हो कि इस जॉब को कैसे संभालना है या इस बिजनेस को कैसे संभालना है। जो आपके कोलीग्स हैं या जो आपके बॉस हैं वो आपसे क्या चाहते हैं, या जो आपके कस्टमर्स हैं वो आपसे क्या चाहते हैं, आपके क्लाइंट्स आपसे क्या चाहते हैं, उसकी अच्छी खासी आपको नॉलेज हो गई है। सो, बहुत ही मैं देख रही हूँ आप हल्का महसूस कर रहे हो, जैसे आपको लग रहा है आप हैंडल कर लोगे जो भी सिचुएशन है, राइट। वहीं अगर मैं future की बात करूं, ये जो तीन महीने आने वाले हैं इनकी बात करूं, तो यहाँ पर इसी एनर्जी की वजह से एंड ऑफ कोर्स universe की blessings हैं उसकी वजह से आप और भी बेहतर कर रहे हो इन योर करियर। जैसे कि एरीज के लिए मैंने बताया था कि उनके अब्रॉड जाने के चांसेस हैं, यहाँ पर आपके लिए भी लग रहा है। और अगर आप अब्रॉड नहीं जाते हो तो भी आप किसी दूसरी सिटी में ज़रूर जाओगे। अब एक चीज़ और है, यहाँ पर दूसरी सिटी में जाने की जो मैं बात कर रही हूँ वो करियर से जुड़ा है और करियर से हटकर भी हो सकता है। मुझे ऐसा भी लग रहा है जैसे आपके फ्रेंड्स के साथ या फैमिली के साथ भी आपका आना जाना बहुत होगा। हो सकता है जब साल की शुरुआत हुई थी तब भी ये हुआ हो, और अभी भी आगे मैं देख रही हूँ जो तीन महीने इनमें बहुत सेलिब्रेट कर रहे हो आप अपनी खुशियाँ, मोमेंट्स, अपनी सक्सेस। सो ये करियर से भी जुड़ा है और करियर से हटकर भी है। एक हैप्पी सोल बोलते हैं ना, वो वाली एनर्जी में आप मुझे दिखाई दे रहे हो तीन महीनों में।
मेहनती आप लोग हो ही, सो मेहनत आपकी सराही जा रही है, लोग देख रहे हैं। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आपके जो बॉस हैं वो देख रहे हैं, जो आपके कोलीग्स हैं वो भी देख रहे हैं। ज़्यादातर के ऐसा होता है, मेरे पास लोग आते हैं और बोलते हैं कि कलीग्स अच्छे नहीं हैं, उनकी वजह से इश्यूज होते हैं और हम बहुत सफ़र करते हैं। बट यहाँ पर जो मैं देख रही हूँ वो ये कि आपके कलीग्स भी आपके फ्रेंड्स बन रहे हैं, आपको पसंद कर रहे हैं, आपके जैसा बनना चाहते हैं, प्लस आपको छूट भी दे रहे हैं। जैसे अगर आपको लीव लेनी है या आपको हाफ डे चाहिए तो उसके लिए आपके कलीग्स भी बोल रहे हैं कि it's okay, इसको सच्ची में नीड है और इसको मिलना चाहिए, डिजर्व करती है या करता है। वो वाला मैं उनका एटीट्यूड देख रही हूँ क्योंकि यहाँ पर लवर्स का कार्ड है, राइट। तो एक, एक गहरा कनेक्शन आप महसूस कर पाओगे आपके बॉस के साथ भी, आपके कोलीग्स के साथ भी, और भी जो लोग हैं जो आपके अंडर हैं उनके साथ भी। सो, लोगों का एटीट्यूड, लोगों का व्यवहार बहुत अच्छा हो रहा है आपके साथ, इसलिए भी आप करियर में बेहतर कर पा रहे हो। सभी लोग आपकी तरफ पॉजिटिव हैं। अब क्योंकि ऑरा पॉजिटिव है सभी का, वो जगह जो है वो भी पॉजिटिव हो जाती है और फिर हमारे काम भी बनने शुरू हो जाते हैं। जैसे कि मैंने पहले भी बोला था कि कोई भी मैनिफेस्टेशन तब काम करती है जब माहौल अच्छा हो, माहौल पॉजिटिव हो। जब माहौल बहुत नेगेटिव होता है और फिर आप पॉजिटिव रहने की कोशिश करते हैं तो थोड़ी दिक्कत आती है। काम तो करता है मैनिफेस्टेशन, पर टाइम लग जाता है। अभी यहाँ पर मैं देख रही हूँ जैसे सभी की जो चेतना है ना, उससे एक बड़ा ही गहरा कनेक्शन आपका बन रहा है। मतलब लोगों को वो बातें आपकी समझ आ रही हैं जो आप बोलते नहीं हो, ऐसा है। सो, काफी अच्छा आप कर रहे हो। आप अगर जॉब कर रहे हो किसी भी कंपनी में है या फिर आप टीचर हो, स्पेशली यहाँ पर मुझे मैसेजेस मिल रहे हैं, अगर आप लेक्चरर हो, टीचर हो, तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आपको मिलेगा बच्चों से और आपकी जो प्रिंसिपल हैं उनसे, जो आपके साथी हैं उनसे। प्रमोशन भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है और कुछ और बड़ी जिम्मेदारियां, कुछ ऐसे काम जो कॉन्फिडेंशियल हैं, राइट, जैसे कि बोर्ड एग्जाम्स हो गए या ऐसी जो भी चीज़ें स्कूल में, कॉलेज में रहती हैं, इन, इनका सब कुछ जो प्रिपरेशन है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं कॉन्फिडेंशियली रहती हैं, पहले नहीं बता सकते, राइट। तो इस तरीके की जिम्मेदारियां आपको दी जा रही हैं क्योंकि उनको लग रहा है कि आपसे बेहतर कोई नहीं कर सकता। बहुत हार्ड वर्किंग हो और आप एक ऐसे इंसान हो जिसको अगर वो किसी भी टाइम बुलाएंगे और कितना भी देर रोक कर बोलेंगे कि भाई ये जिम्मेदारी है, ये काम करिए, तो आप करोगे। सो, बहुत एप्रिसिएशन आपको मिल रहा है लोगों से, आपकी परफॉर्मेंस देखी जा रही है, पसंद किया जा रहा है, अवार्ड्स हो सकता है आपको मिले आपके काम के लिए, सैलरी भी बढ़ रही है, ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। सैटर्न की मैं कहूँगी कि कृपा है, ऐसे मान लो। टेंथ हाउस के जो लॉर्ड हैं उनकी कृपा है आप पर, और ये 2024 की शुरुआत से है, बट ये तीन महीने तो बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं आपके लिए भी। I think मार्च कुछ तो ऐसा रहा होगा, मार्च एंड अप्रैल, जहां पर काफ़ी चेंजेस आपने देखे होंगे आपके करियर में, अच्छे बुरे जो भी हैं। मुझे तो ये लग रहा है कि अच्छे चेंजेस ही रहे हैं, लेकिन फिर जन, जनरल रीडिंग है। बट अभी ये जो तीन महीने आ रहे हैं ये आपके लिए बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही ज़्यादा। ये भी मैं देख रही हूँ कि आप भी अपने काम करने के तरीके को चेंज कर रहे हो। जिस तरीके से आप काम किया करते थे वो तरीका आपको लग रहा है कि इतना बेनिफिशियल नहीं है। जैसे कि हार्ड वर्क, सिर्फ हार्ड वर्क काम नहीं करेगा, स्मार्ट वर्क भी काम करेगा, तो वो भी कहीं ना कहीं आप कर रहे हो साथ ही साथ। हार्ड वर्क तो कर ही रहे हो, उसको छोड़ नहीं रहे हो, बट आपको ये भी है कि थोड़ा स्मार्टली भी काम करना है। सो, इसकी वजह से भी आपको बहुत लोग पसंद कर रहे हैं। अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो बहुत प्रॉफिट है, इसलिए है क्योंकि किसी से तो आप कोलैब करोगे, कोलैबोरेशन है यहाँ पर। और जैसे ही आप कोलैबोरेशन में आओगे वैसे ही आपका जो काम है वो बढ़ने लग जाएगा, क्योंकि कुछ चीज़ें शायद आप नहीं जानते हो अभी जो भी चेंजेस हो रहे हैं उसके बारे में। जो लोग भी बिजनेस कर रहे हैं, स्टैब्लिश कर रहे हैं, ऑलरेडी उनका है उसको बढ़ा रहे हैं, आ, कई सारी चीज़ें I think उनको एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है, क्योंकि बदल रही हैं बहुत सी चीज़ें अभी, सभी को पता है। ऑनलाइन अगर आप कुछ करना चाहते हो उसके तरीके अलग हैं, एड्स वगैरह लगा लगवाने पड़ते हैं। ऑफलाइन कर रहे हो तो उसका प्रमोशन करना पड़ता है। विदाउट प्रमोशन अभी चीज़ें आगे नहीं बढ़ पाती हैं। जो प्रमोशन कर रहा है वो आगे बढ़ रहा है, भले उसमें क्वालिटी नहीं है, बट कहीं ना कहीं वो बढ़ता है। फिर लोगों को पता चलता है कि हाँ क्वालिटी नहीं है, तो फिर लोग पीछे आ जाते हैं, लेकिन उस टाइम तक तो फिर वो पॉपुलर हो ही जाता है। तो ये सारी चीज़ें I think आपको इतना आइडिया नहीं है इन चीज़ों का, तो किसी से तो आप कोलैब करोगे और फिर जो स्पीड में आपका बिजनेस बढ़ेगा, क्योंकि हार्ड वर्किंग आप वैसे ही हो। सो यहाँ पर ये तीन महीनों में दिखाई देता है। दिसंबर सबसे ज़्यादा अच्छा है अक्टूबर नवंबर के अपेक्षा। सो प्लानिंग के साथ आप आगे बढ़ रहे हो और आपको इसके लिए उसके वैसे ही रिजल्ट्स मिल रहे हैं। जिनका अभी कुछ नहीं है, काम वगैरह, जॉब एंड बिजनेस कुछ है ही नहीं, सो उनके लिए यहाँ पर निकल कर आ रहा है कि आप जॉब्स के लिए इंटरव्यू दो या बिजनेस के लिए किसी पार्टनर को ढूंढो। ये तीन महीने बहुत अच्छे हैं, मैं कहूँगी आज से ही करो, ठीक है। अक्टूबर का भी अब वेट मत करो, आज से ही फाइंड करना शुरू करो, आपको मिलेगा कोई ना कोई और उनके साथ में आपका अच्छा खासा बॉन्डिंग बनने वाला है और आगे बढ़ने वाली हैं चीज़ें। ओके, काम आपके पास भी बहुत रहेगा, बट ये भी मैं देख रही हूँ कि आप उनमें से नहीं हो जो काम से पीछे भागो।
सो ये जो महीने हैं बहुत पॉजिटिव हैं। सैटर्न की कृपा है तो सैटर्न को और ज़्यादा पूज लो, शनिदेव को, उनके नाम से दिया रख लो। और काली जो चीज़ें हैं वो दान करी जाती हैं। काले तिल हो गए, काली दाल हो गई, काला ब्लैंकेट हो गया, है ना, ये चीज़ें दान करनी है। और थोड़ा ध्यान रखना है कि सैटर्न को प्लीज़ करने के लिए सैटरडे के दिन आप कुछ भी लोहे का ना खरीदें या कुछ लेदर का ना खरीदें, ठीक है। ये चीज़ें आपको थोड़ा अपने माइंड में रखना है। तो उनकी कृपा से चीज़ें हो रही हैं, आपके फेवर में हैं, सो उनको खुश करिए। हनुमान चालीसा पढ़ सकते हैं आप लोग। मेडिकल फील्ड से जो लोग हैं उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ये तीन महीने बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहेंगे। पता नहीं क्यों, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि आप हो मेडिकल फील्ड से, बट कोई तो बिजनेस भी करना चाहते हो, वो भी साइड बाय साइड आपके माइंड में चल रहा है कि ये क्यों नहीं। और ये शायद कुछ किसी और को देखकर आपके मन में ख्याल आ रहा है कि ये कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं। तो अगर आप करना चाहते हो इन्वेस्ट, ये देखिए मैंने कहा था ना, आप अगर रिस्क लेना चाहते हो आप रिस्क ले सकते हो, ये आपके फेवर में ही रहेगा। सो इन तीन महीनों में आप अपना बिजनेस भी खड़ा कर सकते हो। ये एरीज के लिए भी आया था, आपके लिए भी आ रहा है। ओके, हम्म, अगर किसी ने आपको आपके काम में चीट किया है या फिर ये पर्सनल लाइफ को लेकर कार्ड्स आ रहे हैं, तो यहाँ से भी मुझे दिखाई देता है कि आपकी हीलिंग हो रही है। कोई तो हीलर है जो अचानक से आपसे कनेक्ट होगा, उनसे आपकी बातचीत शुरू हो जाएगी और सिर्फ बातचीत करते करते आपकी हीलिंग होना शुरू हो जाएगा। मतलब उस हीलर को हीलिंग करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बात करना ही इनफ होगा। तो इस लिहाज से भी आपके तीन महीने काफ़ी ज़्यादा ब्राइट मुझे दिखाई देते हैं। सो कोलैबोरेशन दिख रहा है, जो लोग बिजनेस कर रहे हैं उनके लिए कोलैबोरेशन दिख रहा है, जो लोग जॉब कर रहे हैं उनके लिए यही दिख रहा है कि आप अपने काम में और ज़्यादा बढ़ोतरी करोगे, उसको और ज़्यादा अच्छा बनाने की कोशिश करोगे, खुद में और सारी चीज़ें इम्प्रूव करोगे, जैसे खाने पीने का टाइम, योगा करना, मेडिटेशन करना, जिम जाना, जिससे कि you know energy आपकी अच्छी रहे। अगर आपका मार्स काफ़ी स्ट्रांग है तो आपके लिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है कि आप लोग जिम वगैरह करें, सो that energy आपकी वहाँ पर निकले एंड आप फ्रेश रहें। अदरवाइज़ क्या होता है कि जिनका डेस्टिनी नंबर नाइन है या साइकिक नंबर नाइन है या मार्स का प्रभाव है, अगर वो जिम योगा ये सब नहीं करते हैं तो फिर वो गुस्से में निकलती है एनर्जी। ऑलराइट, सो देख लेते हैं आपके लिए guidance क्या है। सरेंडर टू क्रिएटिविटी, तो जितनी क्रिएटिविटी आप दिखा सकते हैं आप तीन महीने में दिखाइए और आपको सक्सेस ही मिलेगा इससे।
मैंने अभी आपको बोला था कि आप बहुत कुछ ट्राई करने वाले हो नया नया और और ज़्यादा इम्प्रूव खुद को करने की कोशिश करोगे और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट्स आए तो आपको you know promotion मिले, सक्सेस मिले, अबंडेंस मिले, प्रोस्पेरिटी आप अचीव कर सकें। तो यहाँ पर वही आपको guidance मिल रहा है कि आप जितना ज़्यादा अपनी स्किल्स पर काम करोगे, क्रिएटिविटी दिखाओगे, उतना ही ज़्यादा आप सक्सेसफुल होते चले जाओगे। सो, ये थी गाइज आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks a lot, love you all, bye bye. Hi Gemini, तो चलिए देख लेते हैं आपके लिए तीन महीने कैसे रहने वाले हैं आपके करियर में। पहले आपका पास्ट देखूंगी मैं, प्रेजेंट और उसके बाद future. Okay, all right, so let's see. Page of Wands, Six of Cups, Justice, okay, <clears throat> Five of Cups, Wheel of Fortune. Don't worry, मैं देख लूँगी ये फाइव ऑफ कप्स क्यों हैं, आप लोग परेशान नहीं होना। एक्टिवेशन का यहाँ पर कार्ड है आपके लिए, and then we have number two के साथ में अबंडेंस, wheel of fortune भी है। ओके, सो परेशान नहीं होना, मैं बता रही हूँ क्या है। लीडरशिप। ओके, सो सबसे पहले पास्ट के एनर्जी में जाते हैं, यानी कि शुरुआत जो 2024 की रही है वो ऐसा लगता है कि 2024 की शुरुआत से ही काफ़ी सारे स्ट्रगल्स वगैरह आप फेस कर रहे हो। मतलब कुछ ऐसा रहा है कि मेहनत आपने करी लेकिन उसका फल उतना नहीं मिला, या फिर बहुत मेहनत करने के बाद भी आपको छोटा ही समझा गया, वो पोजीशन, वो ओहदा नहीं मिला जो कि आपको लगता है कि आप डिजर्व करते हो, राइट। ये चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। और आपके लिए भी again March and April and May, ये तीन महीने फिर से सामने आ रहे हैं। सभी के लिए मार्च एंड अप्रैल आ रहा है for some reason, I don't know why, कि चेंजेस रहे हैं। आपके लिए भी वैसे ही आ रहा है कि मार्च, अप्रैल, अप्रैल का एंड हो सकता है, मई की शुरुआत हो सकती है, कि कुछ तो बड़े चेंजेस आए हों जो कि मुझे नहीं लग रहा कि बहुत पॉजिटिव रहे होंगे। कुछ लोगों के लिए ओके ओके रहा होगा और कुछ लोगों के लिए हो सकता है ये थोड़ा अच्छा नहीं लगा हो उनको, ये जो भी चेंजेस रहे हैं, जो भी ट्रांसफॉर्मेशंस रहे हैं, क्योंकि लगा है कि like this is not fair, मैंने जो काम किया उसका फल मुझे नहीं मिला।
लोगों के एटीट्यूड की वजह से भी हो सकता है कि कुछ प्रभाव पड़ा हो। एक तो आपका हार्ड वर्क, उसका फल आपको नहीं मिला। दूसरा, जिन लोगों के साथ आपने अच्छा व्यवहार किया उन्होंने भी आपको डिच कर दिया। जैसे कि मान लीजिए आप कहीं पर काम कर रहे हो किसी कंपनी में और उस कंपनी को नीड हुई नए लोगों की और आप ढूंढ कर लेकर आए लोगों को, तो जिन लोगों को आप ढूंढ कर लेकर आए और फिर जिनको आपने काम समझाया कि भाई ये ये काम है, ऐसे करना है, उन्होंने आपसे काम सीखा और बाद में फिर आपको ऐसे साइड में कर दिया। और जिस कंपनी के लिए आपने इतनी मेहनत करी उस कंपनी ने भी आपको आप कुछ ऐसे इम्पोर्टेंस नहीं दी या आपको अप्रिशिएट नहीं किया फॉर योर हार्ड वर्क कि आप ढूंढ कर लाए हो ये स्टाफ और इससे हमारी काफ़ी हेल्प हो रही है। सो ऐसा नहीं हुआ है। ये सारी चीज़ें मैं देख रही हूँ कि इस दौरान आप बहुत ज़्यादा मे बी आपके किसी फैमिली मेम्बर की लाइफ को याद कर रहे थे कि यार ऐसे ही तो मेरे पापा के साथ हुआ करता था या ऐसे ही तो मेरे मम्मा के साथ हुआ करता था, वही चीज़ें मेरे साथ हो रही हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि कुछ एंसेस्टर्स से जुड़ा हुआ है, कोई कर्मा है या किसी ने कुछ ब्लैक मैजिक कराया है, क्योंकि वही सारी चीज़ें रिपीट क्यों हो रही हैं जो उनकी लाइफ में हो रही थी। You know, उनसे जो मेरे एंसेस्टर्स हैं उनसे कोई कर्मा तो जुड़ा नहीं है, इसलिए तो मैं भी ये फेस नहीं कर रही हूँ या कर रहा हूँ। ये बहुत रहा होगा। मैं देख रही हूँ यहाँ पर आपने कई लोगों की सेवा भी बहुत करी है, चैरिटी वगैरह में भी बहुत पार्टिसिपेट किया है। अभी जैसे मैं डोनेशन वगैरह का बोलती हूँ तो हो सकता है यहाँ पर भी आपने डोनेट किए हों कुछ पैसे। तो लगातार आप इन चीज़ों में हैं, जो अच्छाई के लिए जो काम करे जाते हैं उसमें हैं आप, बट उसके बाद भी आई थिंक उतना वैसा रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिल रहा जैसा कि आप चाहते हो। health इश्यूज भी हो रहे हैं, इसकी वजह से भी आपके करियर में परेशानी हो रही है। कुछ लोगों को हो सकता है कि ब्लड प्रेशर का इशू हो, गट health रिलेटेड या बोन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, you know backbone में दर्द होता है या हो सकता है पैर की एड़ियों में दर्द होता है, ये चीज़ें बहुत आपके साथ रहती हो, तो उसकी वजह से भी कहीं ना कहीं आप दिक्कत में पड़ रहे हो। करियर जो है वो उस, उस हद तक ग्रो नहीं कर पा रहा जिस हद तक आप चाहते हो। बार बार मुझे ऐसे सुनाई देता है जैसे आप खुद को बोलते हो कि चीज़ें अनफेयर रही हैं, मेरे साथ फेयर नहीं हुआ, universe ने मेरे साथ फेयर नहीं किया, भगवान ने मुझे नहीं सुना। एंड एक्चुअली है क्या, जब health अच्छी नहीं होती ना फिर कुछ भी अच्छा नहीं लगता। ये भी है, अगर आप कुछ अचीव भी करोगे ना तो भी आपको अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि health अच्छी नहीं है। सो वो भी यहाँ पर है। और और कई चीज़ों के लिए रिग्रेट भी कर रहे हो, मेरे साथ मैंने ऐसे कर दिया, मैंने उन, उनके साथ ऐसे कर दिया, उसके साथ ऐसे किया, किसी ने मेरे साथ क्या किया, उसका भी प्रभाव पड़ रहा है। सो कहीं ना कहीं चीज़ें बहुत अच्छी नहीं रही हैं पिछले जो भी महीने निकले हैं, जितना कि मैं समझ पा रही हूँ यहाँ पर। जो लोग जॉब ढूंढ रहे थे 2023 से, उनको अभी तक I think job नहीं मिली है, या जॉब मिलती भी है तो ऐसी मिलती है जहाँ पर वो रह नहीं पाते। एक महीने, दो महीने काम करते हैं और उसके बाद रहना मुश्किल हो जाता है। तो साथ वालों का व्यवहार अच्छा नहीं होता या बॉस का व्यवहार अच्छा नहीं होता, या मान लीजिए आप कोई बिजनेस शुरू करते हो तो उसमें भी इश्यूज आते हैं कि शुरू शुरू में तो थोड़ा लगा कि हाँ बेनिफिट है ऐसा वैसा, लेकिन फिर वो चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, उतना आपको प्रॉफिट मिल नहीं पाता, बल्कि आपके पॉकेट से जाने लग जाता है पैसा। तो ये सब भी कहीं ना कहीं आप फेस कर रहे होंगे। सो दिक्कत तो दिख रही है और अच्छा नहीं लग रहा रीड करके। बट अच्छी बात ये है कि आने वाले जो महीने हैं, तीन महीने, वो आपके लिए अच्छे हैं, क्योंकि यहाँ पर अबंडेंस भी है, यहाँ पर wheel of fortune भी है, एक्टिवेशन भी है। बट एक चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो ये कि समय इतना तकलीफ दे रहा है, इसकी वजह से शॉर्टकट्स मत लेना, क्योंकि मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आप में से कई सारे लोग हैं जो शॉर्टकट्स पर बिलीव करना शुरू कर रहे हैं। You know, share में पैसे लगा देना है, स्टॉक वो अच्छा है, लेकिन सिर्फ उसी के आधार पर कुछ करना या कोई और तरीका में भी शॉर्ट शॉर्टकट तो कुछ भी हो सकता है। अभी आप जानो क्या है। अगर आप लोगों के माइंड में कुछ भी ऐसा चल रहा है ना, मत करना, ये बिल्कुल मत करना। 2024 है, सैटर्न का नंबर है, सैटर्न का साल है, तो जो लोग शॉर्टकट अपनाएंगे ना उनका बहुत नुकसान होने वाला है, क्योंकि सैटर्न जो है वो हार्डवर्क मांगता है, शॉर्टकट वाले नहीं चलते हैं, मतलब उनकी स्थिति और बुरी हो जाती है। सो हाँ, ये सब कुछ आपने फेस किया, थोड़े अप्स एंड डाउन्स मुझे आगे भी दिख रहे हैं, लेकिन इतने नहीं दिख रहे हैं। तो ऐसे मान के चलो कि जो महीने निकल गए वो निकल गए, उनसे कुछ तो आपने सीखा है। क्या सीखा है आप अपनी डायरी में नोट डाउन कर सकते हो। थोड़ा health का ज़्यादा ख्याल रखो क्योंकि वो ज़्यादा ज़रूरी है। health अच्छी नहीं होगी तो बाकी की चीज़ें नहीं बन पाती हैं जैसे आप चाहते हो। बाकी wheel of fortune है तो लक धीरे धीरे आपके साइड में आ रहा है, सो शॉर्टकट वगैरह मत अपनाना। बहुत से लोगों का I think transfer हुआ है, जॉब चेंज किया है या फिर तो ट्रांसफ़र कर दिया गया, ईमानदारी से ही आपने काम किया उसके बाद भी आपका ट्रांसफ़र हो गया कि आप जाओ यहाँ काम नहीं करोगे, या हो सकता है कि कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई हो, या जहाँ पर आप काम कर रहे हो वहाँ पर भाई कोई प्लानिंग प्लॉटिंग चल रही हो आपको वहाँ से हटाने के लिए, तो जॉब तो जैसे तैसे बच गई लेकिन ट्रांसफ़र हो गया। और ऐसा भी हो सकता है कि बहुत से लोग छोड़ना ही चाहते हैं जॉब, तो उन्होंने जॉब छोड़ा हो, दूसरी कंपनी में गए, फिर वहाँ भी वही चीज़ हुई जो पहले वाले कंपनी में हो रही थी, ये भी हो सकता है। इसके लिए भी जो महीने हैं वो मुझे I think मई एक तो दिख रहा है, मई रहा होगा, जून भी है कुछ लोगों के लिए, मार्च अप्रैल भी है यहाँ पर। तो ये जो मंथ्स रहे हैं काफ़ी चेंजेस से भरे हुए हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि ट्रैवल किया है किसी और कंट्री के लिए, किसी और सिटी के लिए, घर में अगर किसी की health अच्छी नहीं रही है तो उनकी वजह से हो सकता है स्थान परिवर्तन हुआ हो कि उनका इलाज करवाने के लिए आप कहीं किसी और शहर में गए, फिर वहाँ से जहाँ पर जॉब है वहाँ आना होता हो आपका, फिर आप जाते हो या up and down up and down होता हो, राइट। सेवेंथ मार्च एंड थर्टीन भी यहाँ पर दिख रहा है, थर्टी फर्स्ट भी दिख रहा है, एटीन भी दिख रहा है। ये डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, इन डेट्स में, में भी कुछ हुआ हो जो कि आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस नहीं मिला इस सबसे, बट आगे का टाइम अच्छा है। जैसे अक्टूबर का जो टाइम है वो आपके लिए बहुत अच्छा है, खास करके तेरह चौदह जो अक्टूबर रहेगा वो, एंड सत्रह अक्टूबर, एंड उसके बाद दिसंबर आपके लिए बहुत अच्छा है। नवंबर दिसंबर दोनों अच्छे हैं। अ, आपके जो सुपीरियर्स हैं, आपके जो बॉस हैं, जो आपसे सीनियर्स हैं, उनसे थोड़ा सावधान आपको रहना है। अगर उनसे आपने बहुत ऐसी बातें नहीं करी या बुराई नहीं उनसे ली तो आपका ये साल जो है बेहतर चला जाएगा। लोग आपको सपोर्ट करेंगे, आपको पसंद करना शुरू कर देंगे। लेकिन अगर उनसे आपके कुछ मन मुटाव हुए, आपने उनको जवाब दिया या आपने आ, उनको नीचा दिखाने की कोशिश करी फॉर सम रीज़न, या एवे ही मतलब गुस्से में कुछ निकल गया आपके मुंह से, तो दिक्कत आ सकती है। क्योंकि यहाँ पर wheel of fortune है, अबंडेंस है, बट जस्टिस का भी कार्ड है, तो जस्टिस का कार्ड बहुत पावरफुल होता है, आप सभी लोग जानते हो। एक तो ये कार्मिक साल है, मतलब नंबर एट है, सैटर्न का साल है, सब कुछ कर्मों पर निर्धारित है। जिनकी कुंडली में राजयोग होगा ना, उनको भी बहुत कुछ फेस करना पड़ा होगा अगर उनके कर्म अच्छे नहीं रहे हैं। तो ये चीज़ है, तो कर्मों का खेल है, आप अपने कर्मों पर फोकस करो। ये जो तीन महीने हैं बहुत सोच समझ कर बोलना है, सोच समझ कर काम करना है। वो सभी लोग जो आपसे ऊंची पदवी पर हैं उनसे नहीं पंगा लेना है। आपका भी टाइम आएगा, ऐसे मान के चलो कि आपका भी समय आएगा, अभी उनका समय है, आपका भी आएगा, आप तब बोलना, लेकिन अभी नहीं। अभी सिर्फ आपको इतना करना है कि क्या नया कर सकते हैं, क्या क्रिएटिव कर सकते हैं। You need to discover something, कुछ डिस्कवर करो। कोई रिसर्च वर्क कर रहे हो तो आपके लिए ये तीन महीने बहुत अच्छे रहेंगे, क्योंकि आप डिस्कवर कर लोगे। अगर आप कोई साइंटिस्ट हो या ऐसे किसी फील्ड से हो, बहुत अच्छा है। नहीं हो तो कुछ नया निकालने की कोशिश करो, जहाँ पर जॉब कर रहे हो वहाँ, या बिजनेस कर रहे हो तो कुछ नया लेकर आओ, लोगों को कुछ नया देखना है आपसे। ओके, तो ये तीन महीने आपके काफ़ी अच्छे जाएंगे।
ऐसा है। अब जिनके पास काम नहीं है, कुछ नहीं है, ये रीडिंग देख रहे हैं, तो उनको भी मैं बताना चाहूँगी कि जिस तरीके से आप जॉब सर्च कर रहे थे वो तरीका चेंज करो, अपना ग्रुप चेंज करो। जिस भी ग्रुप में आप हो, देखो उस ग्रुप से आपको क्या सीखने को मिल रहा है या किस तरीके की एनर्जी और है। मैं ये नहीं कह रही कि आप सभी से फ्रेंडशिप ख़त्म कर दो अगर वो लोग लो एनर्जी के हैं। बहुत से लोग ऐसे होते हैं, मुझे बोलते हैं कि मैं दी कैसे छोड़ दूँ, वो शुरुआत से मेरे साथ थे। बट क्या हो जाता है कि अगर उनकी एनर्जी लो है तो आप भी उसी एनर्जी में आ जाओगे। अगर आपको सच में वो लोग प्यारे हैं तो आप पहले अपनी एनर्जी को हाई करने का सोचो। जब आपकी एनर्जी काफ़ी पॉजिटिव हो जाएगी फिर आप वापस उस ग्रुप में लौटो और उन लोगों की हेल्प करो। लेकिन उनकी एनर्जी लो है, आपकी भी एनर्जी लो है, तो ऐसे करके ना वो ग्रो करेंगे ना आप ग्रो करोगे। तो ये थोड़ा जानने की कोशिश करो किस तरीके की कम्युनिटी में, ग्रुप में आप हो। उस कम्युनिटी में, उस ग्रुप में आप जाइए जहाँ से आपको पॉजिटिविटी मिले और उसके बाद फिर इंटरव्यूज़ के लिए आप तैयारी करिए, तो आपको दिसंबर में जॉब मिल जाएगी। अक्टूबर नवंबर अभी भी नहीं बोल रही, दिसंबर में चांसेस हैं कि आपको जॉब मिल जाए या आपका जो बिजनेस आप खड़ा करना चाहते हो वो हो जाए। बिजनेस के लिए अगेन मैं आपको बोलूँगी कि कुछ नया करने की कोशिश करो, कुछ वही पुराना बिजनेस आप करने की कोशिश करोगे जो कि ऑलरेडी आपके आसपास के लोग 400-500 लोग करके बैठे हैं, तो उसमें सक्सेस के थोड़े चांसेस कम रहेंगे, रेट कम रहेगा। आपको कुछ नया आविष्कार करना है, आपसे वही एक्सपेक्ट लोगों की एक्सपेक्टेशंस हैं, बिकॉज आप जाने इसी चीज़ के लिए जाते हो। ओके, सो ये आपको यहाँ पर guidance मिल रहा है तीन महीनों के लिए। सो ओवरऑल एनर्जी ये कहती है कि कर्म आपके अच्छे रखिए आप लोग तीन महीनों में, तो फल उसका वैसा मिलेगा। और रही बात पास्ट की, अभी आप लोग कहोगे पास्ट में भी हमने बहुत मेहनत करी, हमने सभी के साथ अच्छा व्यवहार किया, वो तो मैंने ही आपको बताया कि आपने व्यवहार अच्छा किया है तो उसका फल नहीं मिला तो अब क्या मिलेगा? मिलेगा। ये चीज़ नहीं बोलनी है फल नहीं मिल, आपको क्या पता कि आपको फल नहीं मिल रहा है, क्या पता और चीज़ें बुरी होनी हो, राइट? ये जो आपको बुरा लग रहा है, क्या पता उससे भी ज़्यादा कुछ बहुत गलत होने को था और वो universe ने रोक लिया क्योंकि आपके कर्म अच्छे रहे हैं। सो आप इसको रोको मत। Surrender your fear of intimacy, surrender resentment. तो ये दो चीज़ें हैं आपके लिए यहाँ पर निकल कर आई हैं। देख लीजिए कैसे आपसे रेजोनेट कर रहा है ये guidance. अगर लोगों के क्लोज आने में, अगर रिलेशनशिप में आने में आपको डर लगता है तो उस डर को निकालिए। हो सकता है इस डर की वजह से आपके करियर में इश्यूज आ रहे हैं, ये भी कई बार होता है। आपकी पर्सनल लाइफ की वजह से आपकी प्रोफेशनल लाइफ पर असर पड़ता है, प्रोफेशनल लाइफ की वजह से पर्सनल लाइफ में असर आ जाता है।
जब हम कुंडली रीड करते हैं ना, तब तो बहुत हम बताते हैं लोगों को फोर्थ हाउस वगैरह देख के कि फोर्थ हाउस में कौन सा प्लानट है, अच्छा है तो प्रोफेशनल लाइफ भी उसकी अच्छी रहेगी, सब कुछ कनेक्टेड है। अगर अच्छा नहीं है फोर्थ हाउस में कोई प्लानट तो हमें पता रहता है कि प्रोफेशनल लाइफ में भी कहीं ना कहीं इसको इश्यूज रहेंगे। अगर इसका अच्छा, ये अच्छा कर भी रहा है अपने करियर में तो भी वो फुलफिलमेंट नहीं रहेगी, क्योंकि परिवार से वो सुख नहीं मिल रहा। तो हम समझ जाते हैं कि पैसा आ भी रहा है तो भी ये व्यक्ति सुखी नहीं होगा। इस तरीके से हम लोग कुंडली में भी देखते हैं, वही चीज़ है। तो अगर आपकी पर्सनल लाइफ में ये फियर है आपका इंटीमेसी का, किसी से जुड़ने का, ट्रस्ट करने का, तो मेरी सलाह यही रहेगी कि आप लोग इसके लिए हीलिंग करवा लो। अगर किसी तरीके का ट्रॉमा है, जैसे आप किसी रिलेशनशिप में रहे थे, किसी ने आपके साथ गलत किया, वो चीज़ बार बार आपके दिमाग में घूमती है और उसकी वजह से आपकी health खराब होती है, फिर बिजनेस पर या आपके जॉब पर फ़र्क पड़ता है, तो आप हीलर से मिल लो। मेरी यही सलाह है। गुस्सा करने का कोई फ़ायदा नहीं है, खींचने का कोई फ़ायदा नहीं है, आप हीलर से मिलो और अपनी हीलिंग करवा लो, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, मुझे बताएं भी। Thanks a lot, love you all, bye bye. Hi guys, तो अगर आपकी राशि है कर्क, तो चलिए देख लेते हैं ये तीन महीने आप लोगों के लिए कैसे रहने वाले हैं। अगर आपको आवाज़ें आ रही हैं तो उनको इग्नोर करिएगा, घर में है ना सभी लोग बात कर रहे हैं एक दूसरे से। <laughs> Okay, three of wands, ace of wands and seven of pentacles. एक कार्ड और ले लेती हूँ, लवर्स का कार्ड है जो कि मैं ऐसे रख देती हूँ साइड में थोड़ा, और दी वर्ल्ड आया है बॉटम ऑफ द डेक। यहाँ से देख लेते हैं क्या कार्ड्स हैं आपके लिए। बाउंड्रीज, अभी ऐसे रख देते हैं इसको। Creativity, trust, okay. Mars, Jupiter, Saturn, Saturn की तो एनर्जी रहेगी, मार्स एंड जुपिटर की भी दिख रही है। सो, uh, अगर मैं पास्ट की एनर्जी की बात करूं, यानी कि 2024 का जो शुरुआत था, अच्छा तो आपका रहा है तब से 2024 जो लगा है। uh, हाँ, कुछ चीज़ें, कुछ कुछ चीज़ों का लॉस हुआ है, लेकिन ये करियर में नहीं दिख रहा मुझे। ये आई थिंक आपकी पर्सनल लाइफ में है। कुछ उतार चढ़ाव तो रहे हैं और आपको ऐसा लगा है जैसे सब कुछ खत्म हो जाएगा, but it's about your personal life, not professional life. अब मुझे नहीं पता ये मैसेजेस क्यों आ रहे हैं, जबकि मैंने पूछा ही नहीं, बट आ रहे हैं तो मैं आपको इन्फॉर्म कर, आपको सॉरी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ओके हम्म सो ये तीन महीने कैसे रहेंगे? तीन महीने आपके काफ़ी बेहतर हैं। मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि अगर आप जॉब कर रहे हो गाइस, सो आपके जो साथ के लोग हैं वो आपको बहुत प्यार देंगे, ठीक है। मुझे नहीं पता साल के शुरुआत में कितना रहा होगा, एक मिनट मैं चेक कर लेती हूँ, क्योंकि आप पर जुपिटर की कृपा रही है और अगर जुपिटर की कृपा रही है तो लोगों से प्यार मिलना लाजमी है, ऐसा है। तो ये तो शुरुआत से ही है साल की, अगर ऐसा नहीं है तो फिर तो कोई बड़ी दिक्कत है, कहीं तो आपके व्यवहार में कुछ ऐसा है जो नहीं होना चाहिए। The world की एनर्जी फिर से है, तो ये है फिर से दी लवर्स की एनर्जी है, है ये शुरुआत से ही है। तो आपने देखा होगा जहाँ पर भी आप जॉब कर रहे हो, लोगों का प्यार बहुत मिला होगा, काम भी आपका बहुत बड़ा होगा, ऐसा होगा। ऐसे ऑफिस में हो तो काफ़ी सारी फाइल्स आपके टेबल पर रख दी गई होंगी, बहुत से लोगों ने आपसे हेल्प मांगी होगी, ज्ञान मांगा होगा और आपने जो उनको सलाह दी है उससे उनके काम बहुत बने होंगे। तो इस वजह से भी आपको बहुत लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं और you know ऐसा दिखता है कि सभी चाहते हैं कि आप उनके जीवन में रहो। सो, इससे आपको काफ़ी लाभ हुआ होगा, नहीं हुआ है तो अब होगा। ये जो तीन महीने हैं इनमें फल मिलेगा। एक गुरु के जैसे लोग आपको देख रहे हैं, उनको ऐसा लग रहा है जब आप हो तो हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप देखोगे कई सारे लोग आपके ऑफिस में, आपके जो कलीग्स हैं, आपके जो फ्रेंड्स हैं, वो आकर अपनी घर की बातें आपसे करेंगे, ऑफिस की बातें आपसे करेंगे, जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो शेयर करेंगे। उनको ऐसे लगेगा कि जैसे आप, आप एक फादर के जैसे हो या मदर के जैसे हो, आपसे कुछ भी डिस्कस किया जा सकता है। और इसकी वजह से एक ऑरा क्रिएट होगा, बड़ा ही प्यारा पॉजिटिव सा ऑरा, जिसका लाभ आपको मिलेगा। सो, मैं यहाँ पर जो देख रही हूँ मुझे लग रहा है कि शुरुआत से है, लेकिन अगर शुरुआत से नहीं है क्योंकि जनरल रीडिंग है तो तीन महीनों में तो ये एनर्जी आपको दिखाई देगी। ओके, प्रमोशन है यहाँ पर आपके लिए, सैलरी आपके बढ़ने के चांसेस हैं। अगेन आपके लिए भी ट्रैवल दिख रहा है बाकी राशियों के जैसा। सो, काम के सिलसिले में आप कहीं आएंगे जाएंगे और ये जो जर्नी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर you. सो अगर कोई जर्नी प्लान करते हैं आप, उसको कैंसिल नहीं होने देना है, कैंसिल खुद से नहीं करना है। नहीं होने देने से मेरा मतलब है कि कोई लापरवाही आप ना करें। ओके, बिजनेस कर रहे हैं तो वहां पर भी क्लियरली यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि काफ़ी सारे ऑर्डर्स मिल रहे हैं, एक बड़ा स्टॉक है, कई सारे लोग आपसे कनेक्ट हो रहे हैं। कोलैबोरेशन मैं देख रही हूँ, वो भी कई लोगों से, किसी एक व्यक्ति से नहीं देख रही हूँ, कई लोगों से कोलैबोरेशन है आपका। यहाँ पर लवर्स का कार्ड है with the world, creativity. So बहुत से लोग आपके साथ काम करना चाहेंगे। अगेन ये जुपिटर की एनर्जी है जिसकी वजह से लोग इतना पसंद कर रहे हैं आपको। जो लोग आपके अंडर काम, अगर आप कोई ऐसा बिजनेस कर रहे हो जहां पर लोग आपके अंडर काम कर रहे हैं तो वो भी किसी तरीके से आपके साथ पार्टिसिपेट करने की कोशिश करेंगे, सिर्फ अंडर काम नहीं करेंगे। वो कहेंगे हम भी थोड़ा पैसा लगाते हैं और मिलकर ऐसे काम करते हैं। वो वाली चीज़ यहाँ पर दिखाई दे रही है। मतलब जो आपके अंडर काम कर रहे हैं या जो आपसे ऊपर हैं वो सभी आपको पसंद कर रहे हैं। सभी को लग रहा है कि आप जेन्युइन हो एक इंसान और आपसे कुछ भी शेयर कर सकते हैं, आपके साथ कुछ भी शुरू कर सकते हैं। सो, इसकी वजह से बहुत प्रॉफिट हो रहा है आपके बिजनेस में। और अगर आप जॉब कर रहे हो तो वहां पर भी वही चीज़ है, काम भले ही आपको मिल रहा है लेकिन देन प्रमोशन भी है, अब्रॉड जाने की भी प्लानिंग्स हो रही हैं यहाँ पर। कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ रहा है आपका क्योंकि लोग बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं, लोग सुन बहुत रहे हैं। हो सकता है ये चीज़ आप बोलते नहीं हो लोगों को, बट आपको अच्छा लगता है कोई आपको सुने और फिर आपके guidance को फॉलो करे। सो वो चीज़ यहाँ तीन महीनों में मैं देख रही हूँ आपके लिए। बट इसके साथ ही साथ पता है क्या हो रहा है, मैं ये भी देख रही हूँ कि बहुत से लोग ऐसे भी होंगे जो शायद आपसे जलते होंगे और कुछ प्लानिंग प्लॉटिंग कर सकते हैं आपके अगेंस्ट, तो उसमें थोड़ा सा आपको सावधान रहना है। इसकी वजह से थोड़ा सा स्ट्रेस आपका बढ़ सकता है with seven of pentacles. Plus ये भी लग रहा है जैसे कि जैसे आपकी सैलरी बढ़ेगी, जैसे आपको प्रमोशन होगा, वैसे आपको कमी लगनी शुरू हो जाएगी कि अभी भी नहीं है, अभी और चाहिए। मतलब वो होता है ना कि पैसा ज़्यादा आया तो खर्चे भी ज़्यादा बढ़ गए। ये चीज़ भी थोड़ी लग रही है इन तीन महीनों में। लेकिन ये वही है कि अपने कंट्रोल की बात है, आप कंट्रोल कर लोगे तो नहीं ऐसा लगेगा, कंट्रोल नहीं करोगे तो दिक्कत होगी। तो वहाँ पर थोड़ा स्ट्रेस दिख रहा है कि बाकी यहाँ पर बढ़ोतरी ही है, कुछ घट जाएगा ऐसा नहीं है। ये तीन महीने अभी तक तो हर एक राशि के लिए बड़े अच्छे ही आ रहे हैं। जेमिनाई के लिए थोड़ा सा कार्मिक था कि आपके लिए बहुत अच्छा आया है। कई लोग ट्रस्ट करेंगे आप पर और आपको भी ट्रस्ट होगा किसी पर, किसी गॉड पर, किसी गॉडेस पर, या किसी प्रक्रिया पर, या किसी सिस्टम पर, या किसी टेक्निक पर, या किसी व्यक्ति पर, ऐसा यहाँ पर दिखाई देता है। और ये ट्रस्ट आपको हेल्प करेगा ग्रो करने में। हम बोलते हैं ना कि हमारे में बहुत टैलेंट है, पोटेंशियल है, लेकिन हमें कोई चाहिए जिसका हम हाथ पकड़ के आगे बढ़ें या कोई हमें सुने, है ना। सो वो चीज़ है। तो ये सपोर्ट जब आपको मिलेगा या लोगों का ट्रस्ट आपको मिलेगा तो कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। मान लीजिए आप कुछ नया भी करने का सोच रहे हो इन तीन महीनों में, तो आपको रहेगा कि कोई तो मेरे में कॉन्फिडेंस दिखाए कि you know हम हम ट्रस्ट करते हैं, तुम आगे बढ़ो, हम हैं तुम्हारे साथ और हमें पता है तुम सक्सेसफुल होगे। तो वो अलग ही एक, एक काइंड ऑफ टॉनिक का काम करता है, एनर्जी बूस्ट कर देता है। तो वो चीज़ यहाँ पर आप रिसीव कर रहे हो तीन महीनों में और बहुत अच्छा लग रहा है ये देखकर। आप अपनी क्रिएटिविटी पर काम करोगे, प्लस आप बहुत से लोगों के लिए बाउंड्रीज भी बनाओगे in your work field, in your career में भी आप कुछ ऐसे लोगों से भी कनेक्टेड हो जो कि आपके लिए अच्छा नहीं सोचते, जो कि मैंने अभी बोला था कि कुछ लोग हैं जो जलते हैं, जलेंगे इन तीन महीनों में, उनको भी आप एंटरटेन करते हो, मतलब उनके भी सवालों के जवाब देना, उनके भी कॉल्स अटेंड करना। देख रही हूँ तीन महीनों में उनके साथ भी अपना बाउंड्रीज सेट करोगे कि इनको अंदर आने देना है, बाउंड्रीज के इनको नहीं आने देना है। तो ये भी आपके व्यवहार में परिवर्तन हो रहा है और इसकी वजह से आप अपना करियर और बेहतर बना पाओगे, क्योंकि अगेन आपका ऑरा अच्छा हो जाएगा, आसपास का माहौल अच्छा हो जाएगा। अच्छा, जिनको जॉब नहीं मिला है, बिजनेस नहीं कर रहे हैं, अभी कुछ भी नहीं कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि क्या करेंगे करियर का, तो उनके लिए मैं बताऊंगी कि आप लोग ट्राई करते रहें। दिसंबर में चांसेस बनते हैं कि आपको जॉब मिले। और जो लोग बिजनेस करना चाहते हैं उनके लिए मैं कहूँगी कि आप बस रुके हैं और कुछ नहीं, समय आपका अच्छा है, आप आगे नहीं बढ़ पा रहे, ऐसा है। अगर आप अभी इन्वेस्ट करोगे ना तो भी आपको इन तीन महीनों में सफलता मिलेगी, लेकिन आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, आपको थोड़ी सी हिम्मत दिखाने की ज़रूरत है। और अगर आपको लग रहा है कि सिर्फ आपके पास पैसा है बट क्रिएटिविटी नहीं है, कोई मिलना चाहिए, तो सर्च करो और किसी और से कहकर मत करवाओ। जैसे कि अगर आपको नीड है किसी की और आपने अपने फ्रेंड से या किसी टीम से बोल दिया कि आप सर्च करिए, कोई मिले तो बताइए, ये मत करो। खुद बैठो लैपटॉप के सामने और अपनी सर्चिंग शुरू करो कि कौन-कौन ऐसे लोग हैं जो कि कोलैब कर सकते हैं आपके साथ, जो कि आपके साथ आगे बढ़ सकते हैं इस काम में। ठीक है, ये आप खुद करिए। अगर अभी आपने कर लिया, आपको सी सिक्स ऑफ सोर्ड्स आया है, मैं वही आपको बोल रही थी, आपको खुद आगे बढ़ने की ज़रूरत है। इन तीन महीनों में अगर आप खुद ही सर्च करोगे, रिसर्च करोगे, तो उसका पॉजिटिव आउटकम आपको मिलेगा विद नाइन ऑफ कप्स। जो भी आपकी इच्छाएं हैं वो पूरी होंगी।
Okay, so work on it. किसी को मत बोलो कि कोई आपके लिए स्टैंड ले, कोई आपके लिए आगे बढ़े। आप चाहो तो सलाह मांग सकते हो, बाकी बढ़ना आप नहीं आगे है। ऑलराइट, सो ये तो तीन महीने काफ़ी अच्छे हैं, पूरा साल ही लगभग अच्छा ही दिख रहा है मुझे। पहले भी मुझे लग रहा था कि लोग शुरुआत से ही, 2024 की शुरुआत से ही आपको बहुत पसंद कर रहे हैं, लगाव रख रहे हैं, लेकिन अगर नहीं किया है ऐसा, क्योंकि आपकी राशि है कैंसर, तो थोड़े से आप लोग इमोशनल होते हो एंड that's why hurt भी हो जाते हो। लोग भी कुछ ऐसे मिलते हैं जो कि आपको ज़्यादा ही हर्ट कर देते हैं। सो ठीक है, अगर नहीं था तो नहीं था, बट आगे ये तीन महीने अच्छे हैं। सैटर्न की कृपा है आप पर, आपको पता है सैटर्न ही आपको पैसा देता है। Then we have Jupiter also, so Jupiter की भी कृपा है, तो गुरु साथ है तो फिर क्या कहने। और सैटर्न भी गुरु है, you know. Jupiter एक ऐसा गुरु है जो आपको मार पीट कर नहीं समझाता, प्यार से समझाता है। सैटर्न है थोड़ा स्ट्रिक्ट है, बट दो दो गुरु की कृपा है आप पर। सो, आपके लिए अगर मैं यहाँ पर बताऊं एज रेमेडी क्या करनी चाहिए, तो गरीबों की सहायता करो और जो शनिदेव हैं उनके मंदिर हो आया करो, एंड, uh, हल्दी का या पीले चंदन का तिलक आप लोग लगाना शुरू कर दो। इन तीन महीनों में आपको बहुत रिलीफ मिलेगा गाइस, ठीक है। और क्या आपको सरेंडर करने की ज़रूरत है वो भी बता देती हूँ। और यहाँ पर अभी बहुत से स्टूडेंट्स होंगे, कहेंगे मेरे बारे में नहीं बताया। आप सभी लोगों के लिए मैं अलग से रीडिंग लेकर आऊँगी, तो आप लोग परेशान मत हो, okay. Surrender your fear of intimacy, ये इससे पहले की राशि में भी आया था। सो, अगर आपकी पर्सनल लाइफ की वजह से आपके प्रोफेशनल लाइफ में कुछ इश्यूज हैं तो आप उनको हील करने की कोशिश करो। हील योर हार्ट चक्रा, ज़्यादा कुछ मत करो। आप जब मेडिटेशन करने बैठते हो ना तो अपने हार्ट पर फोकस किया करो, प्लस ग्रैटिट्यूड बोला करो कि बहुत ही आ, मैं शुक्रगुजार हूँ universe की, universe का, कि universe ने मुझे इतना सब कुछ दिया, इतना ढेर सारा प्यार दिया, अच्छी प्यारी फैमिली दी, अच्छे लोग हैं मेरे आसपास, सभी लोग मुझे समझते हैं, प्यार करते हैं, सभी लोग ऐसे हैं जिन पर मैं ट्रस्ट कर सकती हूँ, कर सकता हूँ। इस तरीके से ग्रैटिट्यूड बोला करो। भले ही आपको अच्छे लोग नहीं मिले हैं, फिर भी आपको ये बोलना है, ओके। ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो मुझे बताएं, लाइक भी करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मुझे एक बार ये भी बताएं कि कितना आपसे रेजोनेट हुआ है, ओके। चलिए तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye bye. Hi guys, तो अगर आपकी है कन्या राशि तो चलिए देख लेते हैं आपके लिए क्या कुछ निकल कर आता है। ये तीन महीने आपके लिए कैसे रहने वाले हैं।
Page of Swords, Lovers, Hierophant, Eight of Wands, Judgment, Courage, okay, Chaos. Hmm so अगर मैं पास्ट की बात करूँ, यानी कि जो महीने निकल गए हैं उनकी बात करूँ, तो आई थिंक वो महीने अच्छे रहे हैं अभी के मुकाबले। यानी कि ये जो अगस्त, जुलाई, अगस्त एंड सितंबर जिस तरीके के ये मंथ्स निकले हैं उनसे बेहतर तो शुरुआत के महीने रहे हैं। आपने काफ़ी कुछ पढ़ा है, काफ़ी कुछ सीखा है, समझा है, एक्सपीरियंस बहुत मिला है आपको। हो सकता है न्यू ईयर पर आपने कोई रेजोल्यूशन लिया हो, उस पर आपने बहुत काम किया है, इनर वर्क बहुत किया, मैनिफेस्टेशन के टेक्निक्स आपने लगाए, कई लोगों से मुलाकात आपकी हुई, मीटिंग्स हुई, आप उनसे कनेक्ट हुए, आपने ट्रैवल किया, फ्रेंडशिप हुई है, पार्टनरशिप हुई है, काफ़ी सब कुछ चीज़ें एक्टिव रही हैं और आपने बहुत कुछ सीख, नया सीखा, एक्सप्लोर किया। बट अभी की एनर्जी की अगर मैं बात करूं, आई थिंक थोड़े से आप परेशान हो उन्हीं लोगों की वजह से जिनके साथ में आपने संबंध बनाए शुरुआत में। अगर मान लीजिए कि आप जहाँ पर जॉब करते हैं वहाँ पर आपने नए लोगों से दोस्ती करी या कुछ नए लोग वहाँ पर आए, उनसे आपने कनेक्शन बनाया, पुराने लोगों से बात नहीं करनी, नए लोगों से बात करेंगे ऐसा सोच के, तो आई थिंक उन्हीं की वजह से थोड़े इश्यूज अभी हाल फिलहाल में चल रहे हैं आपकी लाइफ में, आपके करियर में। अगर बिजनेस आप कर रहे हैं तो वहाँ पर भी वो कंफ्यूजन का माहौल दिख रहा है आसपास। बात करने से मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो जाती हैं, ये इशू बन रहा है। अब चाहे आप बिजनेस कर रहे हैं, चाहे आप जॉब कर रहे हैं, ऑफिस में हो जाते हैं इश्यूज आपके बॉस के साथ, कोलीग्स के साथ, और अगर बिजनेस कर रहे हैं तो आपके पार्टनर के साथ। ठीक है, ये चीज़ें यहाँ पर दिखाई देती हैं आपके लिए कि अब भी हो रही हैं।
लेकिन फिर भी ये महीने ये कहते हैं कि मेहनत का फल तो आपको मिलेगा, इन महीनों में मेहनत का फल तो आपको मिलेगा, बट काफ़ी सारी कंडीशंस हैं। मार्च एंड अप्रैल का जो समय है आई थिंक बहुत ही आ, मुश्किल रहा होगा आपके लिए। आप कई सारे मुझे लग रहा है एस्ट्रोलॉजर्स के पास गए होंगे, गुरु के पास गए होंगे, कोई फैमिली गुरु होंगे, उन्होंने बहुत कुछ करने के लिए बोला होगा कि ये चीज़ करो, ये चीज़ खानी है, पीनी है, यहाँ जाना है, नहीं जाना है, ये नियम, वो कायदे, ये कानून, बहुत कुछ आपने फॉलो किया। तो ये जो महीने काफ़ी ज़्यादा एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आए होंगे और इसकी वजह से ऐसा लग रहा है जैसे जैसे वर्क प्लेस पर भी बहुत कुछ हुआ है। मतलब कुछ आपने अपनाया, कुछ नया किया या आप किसी को फॉलो कर रहे थे, उसकी वजह से वर्क प्लेस पर आपका जैसे ना नाम उड़ गया, कुछ ऐसा हुआ कि लोग आपकी बातें करने लग गए या पॉलिटिक्स का शिकार हुए आप, या कोई कुछ गलती कर रहा है आपको ब्लेम कर रहा है या आपको आगे बढ़ाकर अपनी गलती छिपाने की कोशिश कर रहा है, ये चीज़ें भी बहुत हुई होंगी आपके साथ। तो वैसे देखा जाए तो शुरुआती मंथ्स अच्छे हैं। ये जो प्रॉब्लम्स आई हैं आपकी लाइफ में ये मार्च एंड से हैं आई थिंक, और उसके बाद से एक्टिव है लाइफ, लेकिन प्रॉब्लम्स भी उतनी ही एक्टिव हैं, ऐसा है। अप्रैल में अच्छा रहा है थोड़ा थोड़ा, देन जून में फिर से प्रॉब्लम है। हम्म सो मिसअंडरस्टैंडिंग्स बहुत हैं। ये आई थिंक पूरा साल ही आपका ऐसा रहा है कि दो महीने अच्छे फिर एक अच्छा नहीं है, बहुत बुरा है, फिर दो महीने अच्छे फिर एक अच्छा नहीं है, वो बहुत बुरा है, मतलब हद से बुरा, फिर ऐसे ऐसे करके आपके ये महीने निकल रहे हैं, कुछ ऐसा हो रहा है यहाँ पर। और मिसअंडरस्टैंडिंग्स के चलते आपके जो कलीग्स हैं उनके साथ, जो आपके जिन जिन्होंने पार्टनरशिप करी उनके साथ, फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ, आप कुछ भी बोलते हो उनको उल्टा ही समझ आता है, ईस्ट बोलते हो उनको वेस्ट समझ आता है और झगड़ा होने लग जाता है, आपकी इमेज खराब हो जाती है, फिर उसको संभालते हो आप, फिर आगे बढ़ते हो, फिर कुछ हो जाता है। सो ऐसा हो रहा है यहाँ पर। और कहीं ना कहीं मैं आपको प्रे करते हुए देख रही हूँ कि भगवान बचाओ मुझे, ऐसा क्यों मेरी मैनिफेस्टेशन काम नहीं आ रही, क्यों क्यों मेरा डिवाइन टाइम कब आएगा, डिवाइन टाइमिंग कब आएगी, कब मैं अपनी मेहनत का फल भोगूंगी या भोगूंगा, वो वाली चीज हो रही है यहाँ पर।
हम्म। सो देखिए यहाँ पर ये जो तीन महीने हैं ये बेहतर दिखाई दे रहे हैं। अभी की अपेक्षा, जैसे जो अगस्त सितंबर में रहा होगा ना, उससे बेहतर दिख रहे हैं ये तीन महीने। मैं ये नहीं कह रही कि बहुत अच्छे हैं, मैंने ये बिल्कुल नहीं कहा, ठीक है, बहुत अच्छे वाली बात नहीं है, लेकिन इनसे बेहतर हैं ये तीन महीने। बट कुछ चीजें हैं जो आपको फॉलो करना है। एक तो मान लीजिए आप अगर बिजनेस कर रहे हो, अभी बिजनेसमैन या वुमेन हो, और आप कुछ नया शुरू करने का सोच रहे हो, कुछ क्रिएटिव करने का सोच रहे हो, प्लीज उसे डिस्कस मत करिए किसी के साथ जब तक कि आप उसको कंप्लीट नहीं कर लेते। सिर्फ आप अपनी टीम से बात करिए, या फिर टीम में भी जो लोग बहुत क्लोज हैं आपके, उनसे बात करिए। कुछ भी नया प्रोजेक्ट है आपका या कोई नया प्रोडक्ट है, आप कुछ उस विषय में काम करना चाहते हो, किसी को मत बोलो, ओके। वहीं अगर आप ऑफिस में काम कर रहे हो, किसी ने किसी को क्या बोला, किसने किसका क्या देखा, क्या सुना, कुछ भी डिस्कस नहीं करना है। आपको ऐसा बन जाना है जैसे आपको कुछ काम के अलावा कुछ सुनाई दिखाई नहीं देता। कौन किसके साथ क्या कर रहा है, कौन किसको क्या बोल रहा है। बेशक यहाँ पर आपका सवाल होगा कि अगर कोई किसी के साथ अन्याय कर रहा है तो मैं नहीं बोलूं क्या? नहीं बोलो, क्योंकि अभी आपकी स्थिति इतनी मजबूत नहीं है। अगर आप बोलते हो तो वो व्यक्ति तो आप उसको तो आप बचा नहीं पाओगे, आप भी डूबोगे। तो अगर आपको किसी को बचाना है, किसी की हेल्प करनी है, तो किसी और को बोलो कि जाके उनकी हेल्प करो, क्योंकि आप उस जगह पर नहीं हो जहां पर आप हेल्प करोगे, आप उसको बचा पाओगे, आप खुद भी डूब जाओगे। तो जब आप डूबोगे तो वो वो तो बेचारा बिल्कुल चला ही गया ना फिर। अगर आपको किसी की हेल्प करनी है, सच का साथ देना है, तो किसी ऐसे व्यक्ति को चुनो जो स्ट्रांग है, ठीक है। ये मैं आपको बोलने की कोशिश कर रही हूँ। तो शांत रहना है, अपना काम करना है, बातों में बहुत सोच समझ कर। और कोई बहुत क्लोज है ना आपके, आपका बेस्ट फ्रेंड भी है ना, उसको भी कोई भी ऐसी बात नहीं बोलनी है जिससे कंट्रोवर्सी हो जाए, ओके। ये नहीं कह रही कि वो आपको धोखा देंगे, बट समटाइम्स क्या होता है ना कि आप अपने क्लोज व्यक्ति को बता रहे हो, वो अपने क्लोज व्यक्ति को बता रहे हैं, right. I hope you understand. आपने इनको बताया कि किसी से डिस्कस नहीं करेंगे, वो भी हो सकता है उनको बोले जिनसे, जिनको देखकर उनको लग रहा है कि ये किसी से डिस्कस नहीं करेंगे। ऐसे हो जाता है, समझ रहे हो ना, चेन बनती है। तो आपको ऐसे किसी रिस्क में पड़ना ही नहीं है। हाँ, आपका, आप कहीं खतरे में हो वो चीजें आप डिस्कस करो, लेकिन किसी की लाइफ में क्या हुआ, किसने किसको क्या बोला, वो किसी से डिस्कस नहीं करना है। अगर आप ये एटीट्यूड बना के रहोगे, तीन महीने आपके लिए बहुत अच्छे होंगे, आपको प्रमोशन भी मिलेगा, आपको ट्रैवल करने का भी मौका मिलेगा। अगर बिजनेस कर रहे हो तो भी आप ट्रैवल करोगे, आपकी टीम के साथ ट्रैवल करोगे, और उसके बाद एक मैं देख रही हूँ आपको ब्रांड बनाते हो, आप ब्रांड भी बना सकते हो। और अगर आप जॉब कर रहे हो तो वहाँ पर आपको प्रमोशन मिलेगा, पदवी भी आप पा सकते हो। लेकिन अगर आपने ये गलतियाँ करी, आप बहुत बुरे फंस जाओगे। सो इस सब में मत पड़ना, ओके? एंड शॉर्टकट आपको नहीं अपनाना है, किसी भी कीमत पर शॉर्टकट नहीं होने चाहिए, बेईमानी नहीं होनी चाहिए, झूठ नहीं होना चाहिए, मैनिपुलेशन नहीं होना चाहिए। ये सारी चीज़ों से दूर रहो आप। सैटर्न का साल है और जो आपकी स्थिति बन रही है ना, उसमें आपको बहुत नुकसान हो जाएगा इन चीज़ों से। सो आपको क्या करना है, सीधा साधा रहना है। मैं ना बुरा सुनती हूँ, ना बुरा बोलती हूँ, ना बुरा देखती हूँ। जो गांधी जी के तीन मंदिर है ना, बस उसको याद रखो। आपको सिर्फ अभी अपने काम पे फोकस करना है। जैसे आप सिर्फ अपने काम पर फोकस करोगे, आप तुरंत आपको तरक्की मिलेगी, तुरंत आप आगे बढ़ोगे। आप देखोगे अबंडेंस कैसे आ रही है, आगे बढ़ बढ़ कर एक न्यू बिगनिंग हो जाएगी, आपकी न्यू जर्नी universe बना देगी आपके लिए, जो प्रोस्पेरिटी से भरी होगी। लेकिन सैटर्न ये चाहता है कि आप इनमें से कोई भी गलती ना करें, ओके? मान लीजिए आपकी गवर्नमेंट जॉब है और आपके साथ कोई भी ऐसा इशू होता है तो आपको ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा और वो I think आपको नहीं चाहिए, तो आप, आप ये चीज़ें बिल्कुल भी ना करें। भगवान आपके साथ हैं, आपको प्रोटेक्ट करेंगे, लेकिन जो चीज़ें आपके कंट्रोल में है, बोलना नहीं बोलना, उसमें वो क्या कर लेंगे, राइट? तो वो आपको सोचना समझना है। बाकी universe देख रही है। जिन लोगों की जॉब नहीं लगी है, आप लोगों के लिए मैं कहूँगी कि आप हनुमान चालीसा पढ़ें, और अगर आप इस धर्म के नहीं हैं तो जो भी आपके रिलीजियस प्लेसेस हैं वहाँ पर आप हफ्ते में एक दिन जाना शुरू कर दें, ओके? रेगुलरली जा सकते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो एक दिन जाना शुरू करें। और जो इस रिलीजन के हैं, हिंदू धर्म के हैं, उन लोगों से कहूँगी कि हनुमान जी की चालीसा आप पढ़िए और शनिदेव के नाम से दान करना शुरू करिए। आप देखिए आपकी जॉब जो है नवंबर 18 तक लग जाएगी, ठीक है? यस। और नॉलेज गेन करने की कोशिश करिए और ज़्यादा पढ़िए। आपने जितना पढ़ा है ना उससे भी और ज़्यादा पढ़िए। आप चाहे जॉब कर रहे हो या बिजनेस कर रहे हो, डजेंट मैटर। ज्ञान इकट्ठा करिए, किताबें पढ़िए, जितनी किताबें पढ़ सकते हैं आप, चाहे वो आपकी सेल्फ हीलिंग को लेकर हो, चाहे वो आपकी अवेकनिंग को लेकर हो, चाहे वो आपके काम को लेकर हो, आपके लिए पढ़ना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो ये आप करते रहिए, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा इन तीन महीनों में। अभी आपको सुनने में लगेगा कि किताबें पढ़ने से क्या हो जाएगा, ट्रस्ट मी हो जाएगा। आप पढ़िए। Three of swords, ten of swords, किंग ऑफ पेंटिकल्स, ये हो जाएगा। अगर आपका दिल टूटा है, आप तकलीफ में हो, परेशानी में हो, तो आपकी हीलिंग हो जाएगी। अगर कोई साइकिल है जो आप एंड करना चाहते हो तो किताबें पढ़ने के बाद ये एंड आप कर दोगे, क्योंकि आपको समझ आ जाएगा कि ये साइकिल आपको लग रहा है चल रहे हैं, एक्चुअली वो नहीं चल रहे। कहीं ना कहीं आपके परसेप्शन के रहते ये चीज़ें आप फेस कर रहे हो। परसेप्शन चेंज होगा, चीज़ें ठीक हो जाएंगी और फिर सीधा अबंडेंस की तरफ आप जंप करोगे। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप रीडिंग करें, तो किताबें पढ़िए, जितनी किताबें पढ़ सकते हैं। मैंने इंस्टाग्राम पर अपने जो ग्रुप है मेरा मैनिफेस्टेशन वाला, जो चैनल है इंस्टाग्राम पर, उस पर शेयर करी थी बुक्स, तो आप चाहें तो वो बाय कर लीजिए, वो पढ़ना शुरू करिए। It's very important for you. ये देखिए, यही मैं आपको बोल रही थी कि कहीं ना कहीं आपके परसेप्शन की वजह से, आपकी कंडीशनिंग की वजह से ये सारी डिफिकल्टीज आप अट्रैक्ट कर रहे हो। और इस साल नहीं, मुझे लगता है ये 2023 में भी ऐसा ही था। The universe is asking you to open to the infinite nature of abundance. In this way, you can remove blocks in your life and succeed beyond your wildest dreams. ठीक है, तो ये करने की जरूरत है। Surrender to the magic of who you are. तो आपको पता होना चाहिए कि आप कौन हो, तभी आप कुछ बड़ा कर पाओगे। सो, इसकी कमी है। किताबें पढ़िए आप लोग, ठीक है। लो सेल्फ एस्टीम है आपके अंदर, दैट्स वाई ग्रो करने में डिफिकल्टीज हो रही हैं। आप बुक्स पढ़िए और फिर धीरे धीरे आप देखिए तीन महीनों में आपकी पूरी लाइफ चेंज हो जाएगी, गारंटी है इस बात की। नहीं तो आप मैनिफेस्टेशन का जो ग्रुप है वो ज्वाइन कर लीजिए, चैनल जो है इंस्टाग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए। मैं वहां पर आती रहती हूँ तो आपको टेक्निक्स वगैरह सिखाती रहूंगी। ओके ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें, रेजोनेट किया है तो मुझे ज़रूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye.